Okay my dear friends, शुरू करते हैं एक बहुत ज्यादा और बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर जिस पे definitely anywhere from 3 to 5 marks आपके एग्जाम में आएगा आएगा आएगा। ये लिख के रखो दोस्तों, अगर नहीं आया तो आप अपना नाम चेंज कर देना because मेरा नाम मुझे बहुत अच्छा लगता है। ओके दोस्तों, बात हम लोग करते हैं Place of Supply की, पक्का आएगा because ये एक ट्रेंड देखा गया आईसीआई में कि जो भी क्या है अमेंडमेंट होते हैं या नए चैप्टर्स इंट्रोड्यूस होते हैं वो सबसे पहले उस पर क्वेश्चन पूछते हैं। And that's a good thing for you guys because, my dear friends, that's an opportunity to grab those amazing cash marks. Are we up for it? Are we definitely charged towards making the most of it, my dear friends? Yes, sir. Okay. तो शुरू करते हैं my dear friends पूरे जोश और उमंग के साथ with respect to place of supply. दोस्तों आपको पता ही है Place of Supply में ओके सेक्शन 7 से कारवां शुरू होता है और दोस्तों सेक्शन ओके आपको है 12 तक, ओके सॉरी 15 भी आपको, 12 भी है एंड 13 नहीं है आपको, ओके 14 भी नहीं है आपको, पर 15 जरूर है। ओके यस, तो दोस्तों इस तरह से बात हो रही है। 7 और 8 हम लोगों ने ऑलरेडी इंट्रोडक्शन में कर दिया था बेटा, झूठ मत बोलना। इंटर स्टेट सप्लाई का डेफिनेशन और इंट्रा स्टेट सप्लाई हम लोगों ने ऑलरेडी कर दिया था। यस और no my dear friends? Yes. जैसे ही क्या है दोस्तों आप इंटरेक्शन वहां पे दिखा देते, आपको यहाँ पे भी दिखाना पड़ेगा और कमेंट्स करने पड़ेंगे। यस दिव्या, स्पेसिफिकली क्या है आपके कहने पे ये इनिशिएटिव लिया गया है सो that आप एंगेज रहे और आपकी पढ़ाई हो जाए। बेटा एक एक बच्चे की रिक्वेस्ट मेरे लिए एक इम्पॉर्टेंट रिक्वेस्ट है और इसीलिए दोस्तों मैंने सोचा कि ये अच्छा तरीका है डेफिनेटली चीज़ों को हैंडल करने का, और इसी तरह से मैंने बोला कि let's do this. Okay and yes okay, इससे ओवरऑल एनर्जी बनी रहेगी एंड जो भी रिकॉर्डेड भी इसे देखेगा डेफिनेटली दोस्तों ओके वो चार्ज्ड अप होके देखेगा, एब्सोल्युटली यस। तो दोस्तों section 7, section 8, interstate supply, interstate supply हम लोगों ने देखा कि भैया एग्जैक्टली क्या होता है, और वहां पे हम लोगों ने थोड़ा बहुत कॉन्सेप्ट भी समझा कि जितना जरूरी है लोकेशन ऑफ सप्लाई उतना ही जरूरी है place of supply, right? Because ये दोनों एलिमेंट्स को मिला के हम लोग ये फिगर आउट करेंगे कि भैया ओके ट्रांजैक्शन का जो नेचर है वो इंट्रा है के इंटर, इंट्रा है के inter. Absolutely my dear friends, okay, because LOS is okay गुनेगार का लोकेशन एंड POS is okay गुनाह का लोकेशन, Place of Supply यानी ऐसा जगह जहां पे गुनाह हुआ है, जहां पे गुनाह हुआ है। ओके, अब ये गुनाह कहां हुआ है? ओके तो दोस्तों याद रखना GST में G stands for goods, S stands for service, इसीलिए पहले गुड्स की बात की है सेक्शन 10 में और फिर सर्विस की बात की है 12 में। Yes absolutely correct. Okay तो ये हम लोग सीखने वाले सबसे पहले।
तो सबसे पहले my dear friends we are going to start with section 10 and section 12, और फिर लास्ट में दोस्तों जाते जाते मैं आपसे करवाऊंगा section 9। Does that make sense my dear friends? Yes sir. Okay, are you all charged up? Type thumbs up in the comment section my dear friends. Yes, let's do it, let's do it, let's kill this time and make sure कि मई 24 में मां कसम हम लोग तोड़ फोड़ क्या है बेटा करवा दे अपना एग्जेम्पशन। ओके परफेक्ट। चलिए तो दोस्तों फटाफट से ओके बात कर रहे हैं हम लोग यहाँ पे Place of Supply की। तो Place of Supply में as you all rightly said my dear friends, okay आप सबके पास चार्ट बुक पहुंच गई है मेरी, नहीं है तो प्लीज ऑर्डर कर दीजिए। सेक्शन 10 की अगर बात करें दोस्तों तो बात कर रहे हैं हम लोग place of supply in relation to supply of goods की, ठीक है, यस ओके। तो आज दोस्तों Supply ऑफ गुड्स की बात करें तो यहाँ पे 10(1)(a) से लेके बात करेंगे हम लोग B, C, CA, D और E। Okay, और CA जो है दोस्तों याद रखना एक न्यू अमेंडमेंट आया है, तो पक्की बात है कि यार डेफिनेटली क्या है ओके आपके अटेम्प्ट में ये my dear friends याद रखना इसके चांसेस और भी बढ़ जाते हैं my dear friends. Okay concept अपना क्वेश्चन पूछने के, तो इस पर और भी ज़्यादा ध्यान देना। बहुत ईजी अमेंडमेंट है बट फिर भी just make sure that you are giving okay more focus to this. Okay चलिए सबसे पहले दोस्तों ओके बिना कोई झिझक किए हम लोग सबसे पहले बात करते हैं 10(1)(a) की। 10(1)(a) में सिचुएशन क्या है दोस्तों? सिचुएशन है मूवमेंट ऑफ गुड्स, और उसका Place of Supply क्या है? That place where the movement of goods terminates, that place where the movement of goods terminates. अभी दोस्तों सिंपल सी बात है, आप समझिए बात को। मैं यहाँ पे आपसे दरखास्त करना चाहूँगा कि आप इस चीज़ पे बहुत फोकस करें। देखो एक चीज़ हमेशा याद रखना, मैं पहले से ही बता के रख रहा हूँ, ओके गवर्नमेंट का इंटेंशन क्या है और उस इंटेंशन के वजह से क्या है Place of Supply कैसे क्या है उन्होंने ड्राफ्ट किया है। ओके तो समझो, सबसे पहले एक चीज़ याद रखो, क्या रिसिपेंट जो है ओके उसी के जेब से जाता है इनपुट टैक्स, किसको? सप्लायर को, जो सप्लायर फिर गवर्नमेंट को डिपॉजिट कर देता है। Okay, type yes in the chat box my dear friends, type yes in the chat box if you are understanding what I am saying, right. तो उसके जेब से क्या है GST जाता है in the form of input tax और वो सप्लायर दे देता है गवर्नमेंट को। परफेक्ट है, यस। अब याद रखना रिसिपेंट को आईटीसी तभी ही मिलेगा, रिसिपेंट को आईटीसी तभी मिलेगा जब ये GST जो है ओके, जो इनपुट GST जो है ओके याद रखना वो उसी स्टेट में डिपॉजिट हो, उसी स्टेट में डिपॉजिट हो जहां रिसिपिएंट खुद रजिस्टर्ड है। बात समझ में आ रही है? ओके, बात समझ में आ रही है कि आज फॉर एग्जांपल ये रिसिपिएंट गुजरात में है, तो याद रखना ये जो इनपुट GST है वो जमा भी कहाँ होना चाहिए? गुजरात में ही। तो ही याद रखना बेटा रिसिपेंट को मिलेगा आईटीसी, तो ही रिसिपेंट को मिलेगा आईटीसी। ओके, और ये कब हो सकता है, कब हो सकता है ये कि रिसिपेंट जिस स्टेट में है, ओके, पैसा भी उसी स्टेट में जाए, जब my dear friends place of supply भी उसी स्टेट में हो जहाँ पे रिसिपेंट का लोकेशन है। तो जब Place of Supply coincide करता है रिसिपेंट के स्टेज को, ओके, जब Place of Supply coincide करता है लोकेशन ऑफ रिसिपेंट को, जब Place of Supply coincide करता है लोकेशन ऑफ रिसिपिएंट को my dear friends, तो याद रखिएगा, तो याद रखिएगा, ओके, उसका मतलब यही है कि भैया आज सबसे पहले तो गुना जहां हुआ है उसी स्टेट में पैसा जमा होगा। ओके, सबसे पहले गुना जहां हुआ है, ओके, GST उसी स्टेट में डिपॉजिट होगा, और अगर GST उसी स्टेट में डिपॉजिट हो रहा है जहां पे रिसिपेंट लोकेटेड है तो रिसिपेंट को मिल जाएगा आईटीसी। तो गवर्नमेंट ने क्या इंश्योर किया है कि आज कैसे भी करके रिसिपेंट को एटलीस्ट जब B2B transactions हो रहे हैं, क्या हो रहे हैं B2B, यानी कि रजिस्टर्ड टू रजिस्टर्ड, तो गवर्नमेंट को जब जब लगा है कि ये ओके, ये जो सर्विसेज है या ये जो गुड्स है वो बहुत रैम्पेंट बेसिस पे B2B supplies के क्या है श्रृंखला में आते हैं, तो government has completely ensured in that situation my dear friends कि वो Place of Supply उठाकर वो लोग रख दे रिसिपेंट के लोकेशन के पास, सो that गुना वहीं हो जहाँ पे रिसिपेंट रजिस्टर्ड है, और जिस स्टेट में रिसिपेंट रजिस्टर्ड है at the end of the tax वहीं जा रहा है। I will understanding this my dear friends, I will understanding this. Okay, तो Place of Supply क्या है मैं बता दूं, वो जगह जहां गुना हुआ है और जिस स्टेट में गुना हुआ है वहीं GST जमा होगा। समझा क्या कॉन्सेप्ट, समझा क्या आपको my dear friends? अरे यस और नो? Yes, okay. तो आज गवर्नमेंट ने भी इंश्योर किया है कि गुना वहीं हो जहां पे रिसिपेंट का लोकेशन है, तो ही रिसिपेंट को मिलेगा ITC। क्या ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ रहा है everyone? Raj, Vidhi, Reddy, Amit, Varsha, Aanchal, Divya, everyone, if it's possible, guys, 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 please switch on your videos, guys, come on, switch on your videos so that I am also equally motivated and I can see you guys and I can definitely understand and grab from your expressions कि आप समझ पा रहे कि नहीं। Come on, switch on your videos guys, come on. Raj, Vidhi, Varsha, come on. Okay, absolutely, okay. तो ये चीज़ क्या है, बहुत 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 ज़्यादा ज़रूरी है समझना। अगर ये आप समझ गए तो बात ख़त्म। ओके, तो आज गवर्नमेंट ने ओके पूरी कोशिश कर दी है कि Place of Supply वही हो जहाँ पे रिसिपेंट का लोकेशन है, सो that recipient को मिल जाए क्या, ITC। Okay perfect, क्योंकि उसको ITC मिलेगा तो वो इनपुट टैक्स जो है वो अपने कॉस्ट में नहीं डालेगा, वो अपने कॉस्ट में वो इनपुट टैक्स नहीं डालेगा, तो सिंपल सी बात है बेटा, कैस्केडिंग का कोई चांस बनता ही नहीं है। Is that very clear my dear friends? Yes, okay perfect. चलो अभी दोस्तों सबसे पहले मैंने बेसिक्स आपको समझा दिए है। अब सबसे पहले फटाफट से अब खटाखट खटाखट एक एक Place of Supply ऐसे ही जाएगा। चलो देखो 10(1)(a) की बात करें दोस्तों तो मैं बात कर रहा हूं that place where the movement of goods terminates, where the movement of goods terminates. Okay, तो दोस्तों याद रखना यहाँ पे सिचुएशन क्या था, movement of goods. Okay, situation movement of goods था, यानी कि अगर फॉर एग्जांपल एक्स ने गुजरात से गुड्स भिजवाया है वाई को महाराष्ट्र में, तो गुड्स का मूवमेंट यहाँ पे हुआ है all the way from Gujarat to Maharashtra. Goods का मूवमेंट हुआ है all the way from Gujarat to Maharashtra. तो आज Place of Supply गवर्नमेंट ने क्या रखा है, वो जहां जहां पे मूवमेंट ऑफ गुड्स टर्मिनेट हो रहा है, एंड which is why यहाँ पे टर्मिनेट हो रहा है कहाँ पे, महाराष्ट्र, और महाराष्ट्र में आ जाएगा Place of Supply. तो गुना कहाँ हुआ है, महाराष्ट्र, रिसिपेंट भी कहाँ पे है, महाराष्ट्र। तो आज दोस्तों do you realise कि आज यहाँ पे जो स्टेट वाला GST है वो किसको चला जाएगा, गुजरात को, सो that Gujarat के रिसिपेंट को मिल जाए ITC। Does that make sense Divya? Yes or no guys? Guys, the more you keep your videos on, the more I am able to interact with you. Okay, lovely my dear friends. Okay, तो आज इसीलिए ओके आप समझिए दोस्तों कि गवर्नमेंट ने यहाँ पे चुना कि भैया LOS तो पता है X है, वो है गुजरात का, POS वहाँ पे हम लोगों ने रख दिया है Maharashtra, because that is where the movement of goods terminates, और टैक्स हम लोग लगा देंगे IGST।
तो do you realise यहाँ पे दिव्या कि आज एक्स IGST लगा देगा अगर वाई को, तो वाई क्या कर देगा दोस्तों, वो IGST दे देगा एक्स को, और एक्स ओके वाई से वो IGST collect करके दे देगा CG को। CG okay 50% जो है ओके ऑब्वियसली अपने पास रखेगा, पर दूसरा 50% किसको दे देगा, ओके महाराष्ट्र स्टेट गवर्नमेंट को। और वहीं पे दोस्तों एक्स एज अ रिसिपेंट बैठा है, रजिस्टर्ड है, तो उसको मिल जाएगा उसका ITC। Does that make sense my dear friends? Are you able to grasp it guys? Okay, lovely lovely lovely. पर दोस्तों कभी ये सोचा है कि अगर उल्टा होता तो, कि यही एक्स और वाई होते, ये गुजरात में बोला मैंने, ये महाराष्ट्र में बोला, करेक्ट? एंड let's say यहाँ पे LOS तो गुजरात है, पर what if my dear friends POS जो है ओके वो भी अगर गुजरात होता, यानी कि यहाँ पे हम लोग लेते okay in case of movement of goods we would have rather taken the place of supply, not that place where the movement terminates, not that, but in fact that place where the movement of goods originates, okay, where the movement of goods originates, अगर वो ले लेते तो दोस्तों तो क्या आ जाता place of supply Gujarat. अरे यस और नो? यस। तो आज यहाँ पे लग क्या जाता CGST और गुजरात SGST। तो do you realise आज वाई दे भी देता है पैसा एक्स को, तो एक्स ये पैसा CG के पास जमा करता और किसके पास जमा करता, गुजरात स्टेट गवर्नमेंट के पास, जिसका रिसिपेंट जो महाराष्ट्र में रजिस्टर्ड उसको कैसे मिलेगा ITC, क्योंकि वो तो भाई महाराष्ट्र में रजिस्टर्ड है ना, नॉनसेंस। तो जो बंदा महाराष्ट्र में रजिस्टर्ड है और उसने अपने जेब से पैसा दे दिया गुजरात स्टेट गवर्नमेंट को, तो डेफिनेटली उसको नहीं मिलेगा क्या उसका ITC, because Maharashtra government बोलेगा भाई तूने मेरे पास पैसा जमा करवाया ही नहीं है, तो मैं किस चीज का रीइंबर्समेंट दूं, किस चीज का इनपुट टैक्स क्रेडिट दूं, वो क्रेडिट तब दूंगा जब वो इनपुट टैक्स मेरे पास जमा होगा, पर वो हुआ ही नहीं है। ओके, और इसी तरह से दोस्तों वाई का बहुत बड़ा नुकसान हो जाता, ओके, और उसको डेफिनेटली दोस्तों ITC नहीं मिलता, ITC नहीं मिलता तो वही GST आपके ओके क्रेडिट नहीं आपका कॉस्ट बन जाता, और वो अगर कॉस्ट बन जाता फिर आगे जाके वो कॉस्ट में आता और वाई आगे जाके जब बेचता और उस पर वापस GST लगता तो फिर डेफिनेटली हो जाता कैस्केडिंग। बोलो कैस्केडिंग, बोलो cascading. Are you getting it my dear friends? Yes sir. Okay, तो I hope you have understood very well कि अगर जो नॉर्मल प्लेस ऑफ सप्लाई हमको दिया उससे हटके अगर हम सोचते हम ओरिजिन बेस्ड टैक्स लेते instead of destination based tax, तो क्या क्या गलतियां हो सकती थी। Are you getting it my dear friends? Yes. ये कॉन्सेप्ट अगर आपको समझ में आया तो दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकती आपको Place of Supply में फुल मार्क्स लाने से। ओके, फटाफट से आ जाओ अभी। ओके, 10(1)(b) की बात करता हूं मैं, ठीक है। 10(1)(b) में हम लोग बात करें दोस्तों bill to ship to model. क्या? Bill to ship to model. Okay, अभी मुझे बताइए, आज फॉर एग्जांपल दिव्या है, ठीक है, she is from Maharashtra, वो ऑर्डर करती है किसको? राज को, जो कहाँ से है? गुजरात से है। ओके, कि भैया डिलीवर कर दीजिए आप गुड्स, किसको? Let's say Amit को, जो भी कहाँ से है? गुजरात से है। ओके, यस। तो दिव्या ने राज को बोला है, राज जरा गुड्स डिलीवर कर दे अमित के पास, क्योंकि तू भी गुजरात में है, वो भी गुजरात में है, तू अहमदाबाद में है, वो सूरत में है, ठीक है। ये केस है my dear friends. Okay, तो आज सिंपल सी बात है my dear friends. Okay, Raj ने बोला ठीक है डन, पर बेटा मुझे एक बात बता, राज बिलिंग किसको करेगा, राज पैसा किससे मांगेगा, वो बता दो मुझे चैट बॉक्स में फटाफट से। राज बिलिंग किसको करेगा और पैसा किससे मांगेगा वो बता दो। ओके, वो बता दो। सिंपल सी बात है दोस्तों, बिलिंग वो ऑब्वियसली उसी को करेगा जिससे, ओके, जिसने उसे ऑर्डर दिया है, और वो है दिव्या। और दिव्या फाइनली वो बिलिंग करेगी किसको बेटा? अमित को। Is that very clear my dear friends? Yes sir. Okay, ये सिनेरियो है। तो आज my dear friends, राज कहाँ पे है? गुजरात। दिव्या कहाँ पे है? महाराष्ट्र। दिव्या कहाँ पे है? महाराष्ट्र। अमित कहाँ पे है? गुजरात। ओके, तो आज my dear friends, okay देख लो, यहाँ पे ये इसको बिलिंग कर रहा है, यहाँ पे वो इसको बिलिंग कर रहा है, ठीक है, यस। तो आज दोस्तों ओके मुझे बताइए, यहाँ पे LOS क्या आएगा? गुजरात। POS क्या आना चाहिए आपके हिसाब से बताओ। ओके, because समझिए मूवमेंट तो यहाँ पे भी हुआ है, यस मूवमेंट हुआ है वन पार्ट ऑफ गुजरात से, ओके, अरे यार हाँ, वन पार्ट ऑफ गुजरात से अनदर पार्ट ऑफ गुजरात। अरे यस और no my dear friends? Yes sir. Okay, तो आज दोस्तों क्या हम 10(1)(a) ही लेंगे? नहीं, हम लोग यहाँ पे 10(1)(a) नहीं ले सकते, हम लोग यहाँ पे 10(1)(a) नहीं ले सकते। क्यों my dear friends? Because आज आप समझिए मूवमेंट यहाँ पे वही टर्मिनेट नहीं हो रहा है जहाँ पे रिसिपेंट रजिस्टर्ड है। ऊपर क्या था दोस्तों, वाई महाराष्ट्र में है और वाई महाराष्ट्र में ही गुड्स मंगवा रहा है, पर यहाँ पे दोस्तों दिव्या जो महाराष्ट्र में, वो दिव्या गुड्स महाराष्ट्र में मंगा रही है नहीं, वो दिव्या गुड्स बोल रही है गुजरात जाके उसे डिलीवर कर, तो उसका मूवमेंट टर्मिनेट वहां नहीं हो रहा है जहाँ पे वो रजिस्टर्ड है, कहीं और ही हो रहा है जहाँ पे वो रजिस्टर्ड नहीं है। तो आज इस सिनेरियो में my dear friends, okay, government ने बोल दिया क्या, राज सिंपल सिंपल कॉन्सेप्ट रख भाई, राज सिंपल कॉन्सेप्ट रख, ओके, यहाँ पे हम लोग वो 10(1)(a) use नहीं कर सकते, because यहाँ पे जो बंदा ऑर्डर कर रहा है और जहाँ फाइनली ये गुड्स शिप हो रहा है या डिलीवर हो रहा है वो एक नहीं है, तो 10(1)(a) apply नहीं होता है। 10(1)(a) तभी अप्लाई होता है जब जो बंदा ऑर्डर कर रहा है वो जहाँ रजिस्टर्ड है गुड्स वहीं आ रहे हैं। तो 10(1)(b) का अप्लाई होता है कि रिसिपेंट जिसने क्या है दोस्तों, ओके, ऑर्डर किया है और जहाँ पे कुछ फाइनली शिप हो रहे हैं वो अलग अलग है। तो ये अलग अलग सिचुएशन में अलग अलग हम लोग कॉन्सेप्ट अपनाएंगे। ओके, ये कॉन्सेप्ट आपका सही है, यस दोस्तों, ठीक है। अभी सुनिए my dear friends, यहाँ पे आपको शॉर्टकट अगर समझना है क्लैरिटी के लिए तो इतना ही है कि राज के लिए रिसिपेंट कौन है, तो बोले दिव्या। तो आज इंश्योर करना है कि दिव्या को अगर आईटीसी चाहिए, because राज तो GST चार्ज कर देगा दिव्या को, तो दिव्या को अगर आईटीसी चाहिए तो Place of Supply भी क्या होना चाहिए, वही जगह जहां पे दिव्या रजिस्टर्ड है, और इसीलिए Place of Supply यहाँ पे क्या आ जाएगा, महाराष्ट्र। समझा? यस। एंड इसीलिए यहाँ पे टैक्स क्या लग जाएगा, आईजीएसटी। दिव्या वो दे देगी राज को, राज दे देगा सीजी को, सीजी अपने पास थोड़ा रखेगा और थोड़ा दे देगा किसको, महाराष्ट्र स्टेट गवर्नमेंट को। Does that make sense my dear friends? Perfect है दोस्तों, यस ओके। पर ये 10(1)(b) के हिसाब से आएगा, पर ये जो है ये 10(1)(a) के हिसाब से जाएगा, because understand movement तो हुआ ही है ना, और इन दोनों के बीच में भी ट्रांजैक्शन हुआ है। तो यहाँ पे LOS है महाराष्ट्र और यहाँ पे POS है क्या, गुजरात। तो यहाँ पे भी लग जाएगा टैक्स IGST और अमित को भी मिल जाएगा क्या, ITC। Is that very clear my dear friends? Okay perfect. तो याद रखना जब भी bill to ship to model होता है, there are two suppliers, there are two recipients, and supplier one का जो दोस्तों क्या है आ रहा है वो केस में याद रखना 10(1)(b) आएगा और सप्लायर टू का वही 10(1)(a) आएगा। That's the only scenario that I want to talk about. Is that very clear my dear friends? Okay perfect है। चलो फटाफट से एक काम करो तुरंत मेरे लिए, ओके मेरी क्लैरिटी के लिए my dear friends, okay फटाफट से एक सम करवा दो। चलो आ जाओ, yes okay let's do this, फटाफट से आ जाओ। Parth of Pune Maharashtra enters into an agreement to sell to Bakul of Bareilly चोरा चोरी चने के खेत में। ओके दूसरा क्या है दोस्तों, while the goods are being packed my dear friends, okay, in Pune godown of Parth, Bakul got an order from Shreyans of Shimoga, Karnataka for the said goods. Bakul agreed to supply the said goods to Shreyas and asked Parth to deliver the goods to Shreyas at Shimoga. You are required to determine the place of supplies in the above situations. दोस्तों क्या होगा, tell me. सबसे पहले okay, there is Parth, there is Bakul and there is Shimoga. There is Parth, there is Bakul and there is Shimoga. क्या होगा my dear friends, बताइए।
मुझे बताइए कौन यहाँ पे किसको सप्लाई कर रहा है, बताइए। ओके दोस्तों, विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम फटाफट से यहीं पे कर देता हूँ। चलो, तो पार्थ बेच रहा था किसको? बकुल को। अभी बकुल को उसमें ऑर्डर आ गया कहाँ से? श्रेयांश ऑफ शिमोगा से, राइट। तो आज सिंपल सी बात है, बकुल तो खरीद ही रहा था श्रेयांश जैसे कोई बायर से, बायर को माल बेचने के लिए, ठीक है, वो खरीद ही रहा है बेचने के लिए। तब उसने क्या बोला, ओके सिंपल सी बात है, पार्थ बकुल को बेचने वाला था, यस, और वो तैयारी कर रहा था कि पार्थ ऑफ महाराष्ट्र जो है वो बकुल ऑफ बरेली को ओके यूपी में बेच दे। पर तब क्या है, बकुल को एक ऑर्डर आया कहाँ से? शिमोगा, ओके, श्रेयास ऑफ शिमोगा कर्नाटका से, ठीक है, कि मुझे भी गुड्स चाहिए। तो आज सिंपल सी बात है, बकुल ने क्या बोला पार्थ को कि भाई तू क्या है सीधा डिलीवर कर दे गुड्स कहाँ पे? कर्नाटका, ठीक है। तो आज हुआ क्या होगा, बकुल ने ऑर्डर किया होगा क्या पार्थ को, बकुल ने ऑर्डर किया होगा पार्थ को कि मुझे गुड्स चाहिए, पर तू वो गुड्स मुझे मत भिजवा दे, सीधा शिमोगा को भिजवा दे। Is that very clear my dear friends? Yes, okay, Shreyans of Shimoga को भिजवा दे फ्रॉम कर्नाटका, ठीक है। तो आज दोस्तों सिंपल सी बात है, यहाँ पे पार्थ बिलिंग करेगा किसको? बकुल भाई को, और बकुल भाई बिलिंग करेंगे श्रेयांश को। तो आज इस सिचुएशन में my dear friends पहला आ जाएगा एज पर 10(1)(b) और दूसरा आ जाएगा एज पर 10(1)(a)। यहाँ पे Place of Supply क्या होगा? तो बेटा आज पार्थ का रिसिपेंट कौन है? बकुल, तो फिर बकुल का बरेली आ जाएगा यहाँ पे। और दूसरा Place of Supply क्या आएगा? बकुल का, बकुल का रिसिपेंट है श्रेयांश, तो आज श्रेयांश का कर्नाटका आ जाएगा। क्या आपको समझता है ये बात दिव्या के और कंफ्यूजिंग है ये बहुत, कि कॉन्सेप्ट क्लियर है बेटा? कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहे हैं तो please show me thumbs up. क्यों, क्या दिक्कत है? क्या एक second. Okay okay, that's about it my dear friends. तो that was 10(1)(b)। Okay, तो ये चीज़ क्या है प्लीज़ याद रखिएगा, बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है my dear friends. Okay, और इसीलिए यहाँ पे 10(1)(b) में क्या बोला है, bill to ship to model में हम लोग करेंगे क्या, place of supply will be principal place of business of third person.
Principal place of business of third person. और वो थर्ड पर्सन कौन है? वही बंदा जो बेसिकली क्या है, ऑर्डर कर रहा है। ओके यस, तो इस केस में वो बकुल था, ठीक है, that's it. Next 10(1)(c) my dear friends, 10(1)(c) क्या है? नो मूवमेंट ऑफ गुड्स, यानी यहाँ पे मूवमेंट ही नहीं हो रहा। मूवमेंट कैसे? फॉर एग्जाम्पल ऐसा सिचुएशन है कि let's say मैं तो अभी ऑनलाइन पढ़ा रहा हूँ, पर मुझे कल उठ के मन हुआ कि यार ऑफलाइन भी जाते हैं, चलो भाई थोड़ा वाइब लेते हैं बच्चों का सामने, बच्चों को पढ़ाते हैं, फेस टू फेस पढ़ाते हैं। तो एक क्लास मैंने उठा लिया, इतना पैसा छाप लिया बेटा कि अभी क्लास का क्लास ही खरीद लिया है मैंने मुंबई के अंदर। अभी सिंपल सी बात है, वो क्लास का जो भी क्या है, ओके, वो क्लास तो इमूवेबल प्रॉपर्टी, तो इमूवेबल प्रॉपर्टी पे तो GST नहीं लगता है भाई, क्योंकि वो कंस्ट्रक्टेड प्रॉपर्टी है, राइट। सीसी ओसी सब पास हो गया उसका। पर दोस्तों मैंने वो इमूवेबल प्रॉपर्टी के साथ साथ फर्नीचर भी खरीदा था उसका। अभी वो फर्नीचर तो गुड्स है ना, तो फर्नीचर पे तो लग जाएगा GST. तो वो फर्नीचर कहीं पे मैं मूव कर रहा हूँ क्या? नहीं, वहीं वो फर्नीचर पड़ा है। ओके, let's say वो क्लास बोरीवली में है, तो वहीं वो फर्नीचर पड़ा है और वहीं पे बिक गया है, वहीं पे वो फर्नीचर पड़ा है और वहीं पे वो बिक गया है दोस्तों, तो उसका तो कोई मूवमेंट हुआ ही नहीं है। ओके, तो ऐसे सिचुएशन में जब नो मूवमेंट ऑफ गुड्स होते हैं my dear friends, तब गवर्नमेंट बोलता है जहाँ पे गुड्स डिलीवर हुआ है तो वहीं था, वहीं डिलीवर हो गया है, तो वही होगा उसका क्या, place of supply. Is that very clear? Yes. Okay, next दोस्तों आ रहा है ओके इस 10(1)(CA। 10(1)(CA क्या है? OTC sales to unregistered person. याद रखना OTC cell का मतलब है over the counter sales to unregistered person. Okay, over the counter sales का मतलब क्या है कि सिंपल सी बात है, आप फॉर एग्जांपल डी मार्ट जाए या कोई केमिस्ट शॉप जाते हो या कोई प्रोविजनल स्टोर जाते हो और खरीदते हो ना मॉल, तो ओवर the counter यानी काउंटर पे जो माल बिक रहा है, राइट। तो आज आप समझिए फॉर एग्जाम्पल काउंटर पे माल खरीदने आ रहा है कोई बंदा, कौन सा, कोई अनरजिस्टर्ड बंदा, राइट। तो अगर सप्लायर को रिसिपेंट का एड्रेस पता है, राइट, क्योंकि सप्लायर ने रिसिपेंट का एड्रेस पूछा है, तो जो रिसिपेंट का एड्रेस होगा वही हो जाएगा Place of Supply. और अगर सप्लायर को रिसिपेंट का एड्रेस नहीं पता है क्योंकि शायद उसने वो एड्रेस नहीं पूछा, तो फिर उस केस में सप्लायर का ही ओके प्लेस ऑफ बिजनेस हो जाएगा as the place of supply, right. तो आज इसका क्लासिक एग्जाम्पल ओके मैं अगर दूं तो let's say Divya for example Falguni Pathak के क्या है दोस्तों, डांडिया खेलने मुंबई आती है, राइट। और फिर यहाँ पे let's say क्या है, बहुत फेमस है यहाँ पे, let's say ऐसा समझो कि वड़ा पाव, मुंबई का वड़ा पाव, तो वो क्या है, कोई जंबो किंग या कोई भी क्या है ऐसे वड़ा पाव, शिव वड़ा पाव, या वहाँ पे वो जाती है और वड़ा पाव खाती है, तो that is over the counter sales. Okay, पर actually it's a wrong example, I am so sorry, vada pav नहीं, because वो रेस्टोरेंट सर्विस में आ जाएगा। You can rather take an example के फॉर एग्जाम्पल वो कोई शर्ट खरीदते या वो कोई कुर्ती खरीद रही है या फिर वो डांडिया खरीद रही है, what ever the case में भी, तो वो जो गुड्स खरीद रही है दोस्तों over the counter, right, understand करिए आप, डीमार्ट से खरीद रही है और डीमार्ट ने उसका एड्रेस पूछ लिया और उसने बोल दिया कि भाई हूँ तो अहमदाबाद नहीं छू, ओके, तो फिर उस सिनेरियो में याद रखना my dear friends, supplier को रिसिपेंट का एड्रेस पता है तो सप्लायर का लोकेशन is Mumbai, recipient का location is in Ahmedabad, place of supply will be in Ahmedabad, right, because recipient कहाँ का है, अहमदाबाद का, और रिसिपेंट ये आप समझो, ओके, ये कुर्ती लेके, ये शर्ट लेके, ये पैंट लेके कहाँ जाने वाला है, अहमदाबाद, तो इसका कंजम्पशन कहाँ होगा, अहमदाबाद। तो आज सिंपल सी बात है, तो गुना भी कहाँ हुआ ऐसा माना जाएगा, अहमदाबाद। और इसीलिए गुजरात को क्या है यहाँ पे डेफिनेटली बेनिफिट मिलेगा और टैक्स उसी के पास जमा होगा। पर दोस्तों अगर रिसिपेंट का एड्रेस नहीं पता है सप्लायर को, तो फिर झक मार के सप्लायर को अपना ही लोकेशन लेना पड़ेगा as the place of supply, कि वो काउंटर पे ही गुना हुआ है, उसी के ऑफिस में, उसी के क्या है बेटा स्टोर में ही वो गुना हुआ है, और उसी के स्टेट को फिर वो पैसा मिलेगा। Does that make sense my dear friends? Yes sir. तो ये चीज़ याद रखना कि सप्लायर को अगर रिसिपेंट का एड्रेस पता है तो जो भी क्या है लोकेशन है as per the address of unregistered person वो आ जाएगा, अगर नहीं पता है तो place of supply of location of supplier. Is that very clear? फटाफट से यहाँ पे आ जाओ और मुझे बताओ सीन क्या होगा। बताइए दोस्तों क्या होगा यहाँ पे place of supply. Raj, yes I am going to upload this on YouTube definitely. Still you can continue, that's not an issue. Okay yes दोस्तों ये हो जाएगा my dear friends Pune, because clearly यहाँ पे ओके मिस आरोही जहाँ पे जा रही है रिलायंस ट्रेंड्स में, रिलायंस ट्रेंड्स ने उसको सबका इन्फॉर्मेशन पूछा है, कॉन्टैक्ट नंबर, एड्रेस, ये वो, उसकी हॉबीज़, उसको क्या अच्छा लगता है नहीं अच्छा लगता है, सब दुनिया भर के क्वेश्चन पूछ लिए। Is that very clear my dear friends? Yes. Okay तो पुणे ही आ जाएगा, ठीक है। पर अभी यहाँ पे बताओ यहाँ पे क्या सीन है। बाबूजी जरा देके चलो, यूपी के हो मुंबई में आए हो, एनुअल जनरल मीटिंग ऑफ क्या है बेटा आईटीसी अटेंड करने, और जब वो जा रहे थे उसके पहले उन्होंने डीमार्ट मुंबई में परचेज किया है collection of T shirts while issuing invoice, salesman did not ask for anything.
सिंपल सीधा क्या है, बिल किया और क्या पैसा लिया, चल निकल बेटा, कलची मार। ओके, तो आज सिंपल सी बात है, यहाँ पे क्या हो जाएगा, Place of Supply वही होगा जो डीमार्ट का लोकेशन और वो है Mumbai. Does that make sense friends? क्या आपको कॉन्फिडेंस आ रहा है? यस सर, लवली, एक नंबर। ओके ओके, नेक्स्ट क्या है my dear friends, फटाफट से 10(1)(d। 10(1)(d simple है बेटा, गवर्नमेंट बोलता है जहाँ पे भी आप गुड्स या तो इंस्टॉल करते हो या तो असेंबल करते हो, तो Place of Supply भी वही आ जाएगा जहाँ पे वो गुड्स या तो इंस्टॉल हुआ है या तो असेंबल हुआ है। ओके, तो फटाफट से दोस्तों अगर मैं बात करूँ यहाँ पे, ओके बंधु मेरे बंधु, सिंपल सी बात है यहाँ पे कि अगर आप चेक करेंगे यहाँ पे तो देख लीजिए फटाफट से 10(1)(d क्या बोला है, देखो फटाफट से आ जाओ। MA Private Limited purchases a machine from MB Private Limited for being installed in its factory at Noida, UP. तो आज बेटा ये इंस्टॉल कहाँ किया आपने? नोएडा, तो भैया Place of Supply भी आ जाएगा नोएडा। ओके, दूसरा एक और क्वेश्चन है, देख लो फटाफट से कि Pure Refineries gives a contract to PQ Limited Jharkhand Ranchi to supply machine which is required to be assembled in a power plant in its refinery located in Kutch Gujarat. तो भैया कहाँ पे है ये असेंबल किया आपने? Okay, in its refinery located in Kutch Gujarat, तो Place of Supply भी आएगा Kutch Gujarat. Does that make sense? अरे यस और नो? यस। ओके, सिंपल सी बात है। Okay, and last my dear friends scenario क्या है देख लो फटाफट से। आ जाओ बंधु मेरे बंधु, आ जाओ मेरे बंधु। बात हो रही है 10(1)(e की, goods on board conveyance. Okay, goods on board conveyance, इशारा किस बात की तरफ है? Place where goods are taken on board. तो इशारा किस बात की तरफ है दोस्तों? आज मैं मुंबई से जयपुर की फ्लाइट में जा रहा हूँ, करेक्ट? और मुझे बीच में क्या है, okay let's say air hostess madam आई और उन्होंने बोला कि सर ये कुछ गुड्स है, ओके, जैसे क्या एक पावर बैंक था या कोई पैकेज फूड आइटम्स थे, क्या आपको चाहिए? तो मैंने बोला हाँ मुझे ये पावर बैंक चाहिए, तो मैंने वो ख़रीद लिया। अब आप समझो इस केस में लोकेशन ऑफ सप्लायर क्या होगा? तो मैंने आपको समझाया था लोकेशन ऑफ सप्लायर हमेशा होगा क्या, या तो आपका usual place of, okay, usual place of business जहाँ पे आपका ऑफिस है या फैक्ट्री है या गोडाउन है, और अगर वो नहीं है तो usual place of residence, right. तो IndiGo, okay let's say registered Mumbai में था because उसका मुंबई से ही क्या था, ऑनबोर्डिंग होता था हमेशा, तो उसका रजिस्टर्ड तो LOS तो मुंबई हो गया। Place of Supply क्या होगा यहाँ पे, उसने कहाँ बेचा है बताओ मुझे? मुंबई से जयपुर की फ्लाइट है तो मैं क्या प्लेन के नीचे देखूँ, ये क्या पहुंचा आपने, अरे आ तो स्टैच्यू ऑफ यूनिटी देखा है भाई, ये तो अपन बड़ौदा पहुंच गए भाई। अरे ऐसे थोड़ी होता है गाउठी, कैसा नीचे देखेगा तू, है?
अरे ये देखो भाई, ये तो अपने को टेररिस्ट दिखाई दे रहा है, ये तो अपना चर्च गेट है भाई, ये तो गेटवे ऑफ इंडिया आ गया भाई। अरे ऐसे थोड़ी होता है रे गाउठी, ओके, ऐसे नहीं होता है बेटा। और इसीलिए क्या है, ओके, ये एम्बिगुअस ना रहे my dear friends, government ने सीधा बोल दिया जहाँ पे goods are taken on board on that conveyance वही आ जाएगा Place of Supply. तो आज मुंबई से जयपुर की फ्लाइट है तो ऑब्वियसली वो गुड्स टेकन ऑन बोर्ड कहाँ से हुए होंगे, मुंबई से ही हुए होंगे, राइट, ये केस है, तो वो हो जाएगा आपका Place of Supply. पर फिर भी आप एक छोटू सा क्या है, ओके, उसका एग्जाम्पल देख सकते हैं my dear friends. कहाँ गया है, रुक जाओ, बताओ इसमें क्या होगा। Deccan Airlines registered in Mumbai supplying charger to Mr. G in a flight on Mumbai Delhi leg of Chennai Mumbai Delhi wherein the goods were onboarded from Chennai. तो आज मैंने भले ही वो खरीदा हो मुंबई दिल्ली के लेग के बीच में, क्योंकि शायद मैंने ऑनबोर्ड किया था वो फ्लाइट मुंबई में, तो फिर मैंने मुंबई से दिल्ली जब जा रहा था तब बीच में कुछ खरीदा है फ्लाइट के अंदर, पर Place of Supply क्या लेंगे आप? अरे मुंबई नहीं लेंगे, अरे पगले, चेन्नई लेंगे आप, because goods are taken on board from where? Chennai. अरे ये फर्क नहीं पड़ता कि मैं कहां से चढ़ा हूं, फर्क पड़ता है कि गुड्स कहां से चढ़ा है। Are you getting it? Yes. तो ये चीज याद रखना, ये ट्रिक क्वेश्चन इस तरह से पूछे जा सकते हैं। And I hope my dear friends कि आप समझ गए कि इशारा किस बात की तरफ है। Is that very clear? Perfect है दोस्तों, एब्सोल्युटली करेक्ट है my dear friends. Okay, तो बस ये चीज क्या है, मुझे आपसे दरखास्त करनी थी, आपको बोलनी थी। डन है, डन है my dear friends. Okay perfect. तो ये चीज़ यहाँ पे समाप्त होती है। तो दोस्तों यहाँ पे डेफिनेटली समाप्त हो गया है क्या, place of supply with respect to my dear friends supply of goods. तो अब तुरंत क्या है, अपन फटाफट से अपनी आंख बंद करेंगे ईमानदारी से। ओके, आंख बंद करो, ओके, और अपने आप खुद ही क्या, देखो आप लोग यहाँ पे रिवाइज करने नहीं आओ, आप यहाँ पे याद करने भी आए हो। ऐसे ही समझो कि ये लास्ट बार मैं पढ़ रहा हूँ या पढ़ रही हूँ, करण सर ने पढ़ा दिया, दिमाग में बैठ गया, आके खत्म, सीधा पेपर ही लिखना, वैसे ही करना है आपको, ठीक है। चलो फटाफट से, इसीलिए Q&A भी करवा रहा हूँ मैं आपको, समझा? Okay yes. तो दोस्तों फटाफट से अगर बात आती है place of supply of goods की, तो बात हो रही है सेक्शन 10 की, तो यहाँ पे 10(1) A B C D E और C एक नया है वो, तो 10(1) A में सिचुएशन क्या है, movement of goods, place of supply क्या आ जाएगा, that place where the movement of goods terminates. Second 10(1) B, bill to ship to model, B B B से आया bill, bill to ship to model, तो Place of Supply क्या आ जाएगा, okay, that place where the okay principal place of business of third person is located.
Third my dear friends, क्या है बात बताओ? Okay, no movement of goods, तो जहां गुड्स है वहीं बिक गया है, तो that place where the movement of goods terminates. 10(1)(c) है। Okay, OTC sales my dear friends to unregistered person, तो सप्लायर को अगर क्या है रिसिपेंट का एड्रेस पता है तो भैया रिसिपेंट का ही एड्रेस आ जाएगा as the place of supply, नहीं पता तो सप्लायर का ही लोकेशन आ जाएगा place of supply. 10(1)(d) that place where the goods are installed और असेंबल्ड, तो ऑब्वियसली क्या है वही जगह आ जाएगी। And last is my dear friends 10(1)(e) where the goods are supplied on board a conveyance, तो यहाँ पे सिंपल सी बात है जहां से वो गुड्स चढ़े थे, ऑन बोर्ड हुए थे, गुड्स चढ़े थे, पैसेंजर नहीं बैठा, गुड्स जहां से चढ़े थे वही आ जाएगा Place of Supply. क्या ये आपको कंठस्थ हो गया है बेटा? क्या मैं आधी रात को भी पूछूं तो आपको आएगा कि नहीं? अमित यादव जी बताइए, रेड्डी जी बताइए, वर्षा जी बताइए, Divya, Anchal, okay yes, okay perfect. तो ये खत्म हो गया यहाँ पे। यस यस फ्रेंड्स, ओके। तो अभी नेक्स्ट क्या है दोस्तों? सेक्शन 12। सेक्शन 12 क्या है दोस्तों? सेक्शन 12 है place of supply in relation to supply of goods. Okay, supply of service, my bad. Okay, तो 10 था क्या गुड्स, 12 था क्या सर्विस। ओके यस, अभी ये सिनेरियो में याद रखना हमेशा सेक्शन 12 में, ओके एक चीज याद रखना, LOS and LOR यानी सप्लायर और रिसिपेंट का location will always be in India, that is in taxable territory, समझा? यस। और जब दोनों में से कोई भी एक क्या है आउटसाइड इंडिया होता है तो सेक्शन 13 ट्रिगर हो जाता है, राइट? याद रखिएगा, because understand ये भी हम लोगों ने जो ट्रांजैक्शन किए ऊपर गुड्स में वो सब डोमेस्टिक ट्रांजैक्शंस थे, क्योंकि अगर कल उठ के इंपोर्ट या एक्सपोर्ट होता है तो फिर उसके इसमें Place of Supply आपका सेक्शन 11 के हिसाब से आता है, राइट? और यहाँ पे भी अगर दोनों में से कोई भी एक, ओके, अगर आउटसाइड इंडिया है तो सेक्शन 13 में आएगा वो क्या है, ओके, Place of Supply, ठीक है। पर अभी दोस्तों आपको आपके लेवल पे हमको सिर्फ 10 और 12 देखना है, तो उसी के बारे में बात करेंगे, where we are only talking about domestic transactions. और ये कंठस्थ कर लेना because ये आर्टिकलशिप में भी आपको बहुत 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 लेवल पे क्या है चेक करना होगा, ओके, ऑडिट्स में, क्लाइंट के कंप्यूटेशंस में, उसके रिकग्निशन में, बहुत जगह, because बहुत लफड़े मारे यहाँ पे अकाउंटेंट लोगों ने, उनको साले को Place of Supply का कॉन्सेप्ट पता ही नहीं, और जो भी क्या है CS audit कर रहे हैं उनको भी नहीं पता ऑब्वियसली, because वो मेरे स्टूडेंट्स नहीं थे। Are you getting it? Yes, okay. Subtle marketing तो बनता है Divya, are you getting it? Yes, okay, correct, ठीक है। अभी अपन भी गुज्जू लोग ही है बेटा, ऐसे थोड़ी, ओके यस, ठीक। तो आज दोस्तों ओके मैं तो बात यही करूंगा सिर्फ कि दोस्तों 12(2) से बात हो रही है यहाँ पे सीधी, खत्म कहाँ पे 12(14।
ठीक है, यस। तो इस तरह से दोस्तों ओके तकरीबन तकरीबन 12 क्या है सेक्शंस है यहाँ पे। सेक्शन 12 के 12 सेक्शन है, 12 2, 12 3, 12 4, 12 5, ओके यस। चलो सबसे पहले दोस्तों हम लोग बात करते हैं कि 12(2) में कौन सी सर्विसेज आती है, which services are covered here, because याद रखना हर सेक्शन में एक सर्विस आएगा और वो सर्विस पे कमेंट किया गया कि वो सर्विस का Place of Supply क्या है, राइट। तो 12(2) में क्या बोला है कि भैया जो भी सर्विसेज 12(3) से लेके 12(14, 12(3) से लेके 12(14 में कवर्ड नहीं थी, 12(3) से लेके 12(14 में कवर्ड नहीं थी my dear friends, वो कवर हो जाएंगी कहां पे, 12(2) के अंदर। Is that very clear my dear friends? Yes और no? Yes, absolutely correct. Okay, वो 12(2) में डेफिनेटली दोस्तों कवर हो जाएंगी, ठीक है, परफेक्ट है बंधु मेरे। तो बेसिकली मैं इसको अनाथ प्रोविजन बोलता हूं। क्या बेटा? अनाथ। ये एक अनाथालय है, राइट, कि साला जो कहीं पे नहीं आएगा वो वहां पे आके क्या है, रुक जाएगा। ओके, जिसका कोई नहीं उसका एक ही है बेटा माई बाप, और वो है सेक्शन 12(2)। समझा ना बेटा? यस सर, ओके, ये केस है my dear friends. Okay perfect. तो अब सबसे पहले ओके इसके कौन से कौन से क्लासिक एग्जांपल्स हो सकते हैं वो मैं बता देता हूँ। जैसे IT services कहीं पे कवर्ड नहीं है, प्रोफेशनल सर्विसेज लाइक CA है, CS है, CMA है, इंजीनियर है, MBA है, वगैरह वगैरह। ओके, दूसरा इसके अंदर क्या आ जाता है my dear friends, बताओ दूसरा क्या आ जाता है बताओ। हाँ, दूसरा इसके अंदर आ जाता है अपना advertisement service, but advertisement service to private companies not to government, क्योंकि वो कवर होता है 12(14 के अंदर, ठीक है। यस, दूसरा जॉब वर्क सर्विस है अपना, वो सब आ जाएगा यहाँ पे। अच्छा, सिक्योरिटी सर्विस है, वो भी आ जाएगा यहाँ पे। ओके, तो these are just to name a few, so this is not an exhaustive list, this is just an illustrative list. Okay, और ये सब मैं टैली करूंगा कि यार देखो ये 12(3) में नहीं है, 12(4) में नहीं है, what ever the case में भी, ठीक है, परफेक्ट, ओके डन। चलो, तो ये हो गया अपना सीन सॉर्ट। अब 12(2) में बोला क्या है वो समझ लेते हैं पहले। 12(2) में सिंपल बोला है, गवर्नमेंट ने डेफिनेटली बोला है कि 12(2) जनरल सर्विस है, तो अपन क्या है अज्यूम करके चलेंगे यहाँ पे कि यार बहुत सारी सर्विसेज यहाँ पे B2B होती है, राइट। तो आज मुझे एक बात बताओ, B2B है यानी कि रिसिपेंट रजिस्टर्ड है, रिसिपेंट रजिस्टर्ड है तो दोस्तों उसको लालसा होगी, उसको लालसा होगी कि उसको भर भर के मिले क्या बेटा ITC। अब बेटा ITC, are you getting it? Yes. उसको भर भर के मिले ITC my dear friends. Yes, उसको वो लालसा होगी, राइट। तो आज गवर्नमेंट ने वो लालसा को पूरी की है बाई सेइंग देख बेटा सप्लायर तू जहाँ पे भी हो याद रखना my dear friends. Okay, बात करते हैं हम लोग रिसिपेंट की, और वो रिसिपेंट my dear friends अगर क्या होगा बताइए, अगर वो रिसिपेंट my dear friends क्या होगा बताइए, अरे बताइए ना यार। अगर वो रिसिपेंट हुआ रजिस्टर्ड पर्सन, अगर वो रिसिपेंट हुआ क्या दोस्तों रजिस्टर्ड पर्सन, तो फिर Place of Supply क्या होगा बताइए, लोकेशन ऑफ रिसिपेंट। ठीक है, परफेक्ट। Because हम चाहते हैं कि रिसिपेंट के ही स्टेट में क्या है Place of Supply आए, सो that recipient को मिल जाए क्या दोस्तों ITC। Is that very clear? Yes. दूसरा, अगर रिसिपेंट निकला कौन, अनरजिस्टर्ड पर्सन, ओके, तो याद रखना गवर्नमेंट ने इतना ही बोला कि सप्लायर को अगर क्या है, ओके, सप्लायर के पास एड्रेस रिसिपेंट का है तो रिसिपेंट का एड्रेस आ जाएगा, सप्लायर के पास अगर रिसिपेंट का एड्रेस नहीं है तो सप्लायर का ही लोकेशन आ जाएगा as the place of supply. Is that very clear my dear friends? As simple as that. क्या इसमें आपको बहुत रॉकेट साइंस की ज़रूरत है? नहीं। क्या ये कॉमन सेंसिकल है? Yes sir. Okay done. Next बात करते हैं दोस्तों हम लोग, ओके, 12(3) की नहीं, 12(4) की नहीं, सीधा मैं बात करूंगा 12(5) की। उसका रीज़न है मैं बाद में बताऊंगा, ठीक है, अभी सिर्फ सुन लो। यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ training and performance appraisal service की, ठीक है, जहाँ पे बेसिकली मैं आपको पहले ट्रेन करूँगा और फिर आपका टेस्ट लूँगा। Basically coaching class is a classic example of this, right? Yes. तो दोस्तों यहाँ पे याद रखिए दोस्तों, बहुत बड़े पैमाने पे ओके ट्रेनिंग्स ली जाती है in big corporates like HUL and like Reliance and ONGC and SBI and all of that. Okay, तो आज दोस्तों सिंपल सी बात है, मैंने ही ऐसा समझ लो कि ट्रेनिंग ली है, ओके, किसके लिए? EY के लिए। अब मैं कहाँ पे हूँ? महाराष्ट्र में। EY कहाँ पे है? दिल्ली में। और ट्रेनिंग कहाँ पे हेल्ड की जा रही है? तो मैंने एक बहुत अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर बनवाया है, ओके, महाराष्ट्र के ही अंदर, पुणे के अंदर, ठीक है। तो मैं EY के एम्प्लॉयज़ को बोल रहा हूँ, तू भैया क्या है यहाँ पे तेरे एम्प्लॉयज़ को भेज, मैं नहीं आ रहा, तू भेजेगा भाई यहाँ पे, ठीक है। तो आज दोस्तों इवेंट नहीं बोलूँगा, sorry, where is the training held, where is the training held? In Pune, that is in Maharashtra. ठीक है, चलो तो दोस्तों do you realise यहाँ पे क्या हो रहा है? यहाँ पे my dear friends अगर EY registered person है तो क्या उसको ITC की लालसा है? यस, तो ITC की लालसा है तो हमको इंश्योर करना पड़ेगा कि आज Place of Supply वही हो जहाँ पे रिसिपेंट रजिस्टर्ड है, और इसीलिए Place of Supply क्या आ जाएगा दोस्तों, that place where the recipient is registered. और इसीलिए my dear friends याद रखना, if okay supplier is giving service to a registered recipient, यहाँ पे ओके Place of Supply आ जाएगा लोकेशन ऑफ रिसिपेंट। पर दोस्तों अगर वो अनरजिस्टर्ड है तो मुझे आप बताइए एज अ लेमैन आपको कहाँ लगता है कि सर्विस कहाँ दी गई है? एज अ लेमैन आप मुझे बताइए कि ये ट्रेनिंग की सर्विस कहाँ दी गई है? करेक्ट, महाराष्ट्र। तो Place of Supply भी क्या आ जाएगा, महाराष्ट्र। देखो मैं सिर्फ इतना बोलना चाहूँगा कि अगर Place of Supply आपको समझना है तो आपको कॉमन सेंस कॉमन होना चाहिए, राइट? मैं बताता हूँ कैसे। देखो नॉर्मली लेमैन वाला बंदा यही बोलेगा, अरे सर ट्रेनिंग आपने महाराष्ट्र में दी है तो Place of Supply महाराष्ट्र ही होगा ना सर। हाँ, पर लेमैन कौन है? अनरजिस्टर्ड पर्सन, समझा? यस, तो अनरजिस्टर्ड पर्सन ऐसी जुबानी बोलेगा, ठीक है, परफेक्ट। अब आप दूसरा एंगल समझो कि हम लोगों ने क्यों उसको महाराष्ट्र से उठा के यहाँ पे दिल्ली रखा है इस केस में where the recipient is registered. क्यों दिल्ली में रखा है हम लोगों ने उसको? क्यों वहां से उठा के हम लोगों ने वो गुनाह को वहां से उठा के जो एक्चुअली में महाराष्ट्र में हुआ है हम लोगों ने उसको उठा के दिल्ली क्यों रखा है? सो that recipient को मिल जाए ITC। Are you getting it? क्योंकि आज अगर मैं Place of Supply वहां पे महाराष्ट्र रख देता हूं तो क्या हो जाएगा, LOS Maharashtra, POS Maharashtra, तो मैं लगा दूंगा CGST और महाराष्ट्र GST, और वो रिसिपेंट बैठा कहां है? दिल्ली, तो उसको नहीं मिलेगा क्या? ITC, क्योंकि उसके जेब से जो पैसा जमा हो रहा है दिल्ली नहीं हो, महाराष्ट्र स्टेट गवर्नमेंट के पास जा रहा है। तो आज जो सप्लायर GSTR 1 file करेगा रिसिपेंट के 2B में दिखेगा ही नहीं, क्योंकि वो उस स्टेट में रजिस्टर्ड ही नहीं है जहाँ पे सप्लायर ने जमा किया है। Are you getting it my dear friends? इसीलिए इंश्योर करना पड़ेगा कि Place of Supply वही हो जहाँ पे रिसिपेंट रजिस्टर्ड है, और ये एक सुलझा हुआ रजिस्टर्ड आदमी ही बोल सकता है, समझा? यस। तो क्या आपको कॉन्फिडेंस आ रहा है? क्या आपको समझ में आ रहा है कि इशारा किस बात की तरफ है? Yes sir, okay perfect. Next my dear friends, okay मैं बात करने वाला हूं दोस्तों 12(7) की, जहाँ पे मैं बात कर रहा हूं इवेंट मैनेजमेंट सर्विस की या इवेंट ऑर्गेनाइजिंग सर्विस की। इशारा किस बात की तरफ है कि दोस्तों आज जो भी इवेंट्स होते हैं, कोई भी इवेंट्स होता है, बड़े बड़े बिजनेस कॉन्फ्रेंसेस हो, अवार्ड फंक्शंस हो, राइट, कॉन्सर्ट्स हो, कुछ भी हो, ओके, वो मेजरली B2B होते हैं, समझा? मेजरली B2B होते हैं। तो फॉर एग्जांपल आप समझो कि आज धर्मा है, धर्मा, ठीक है, दोस्तों आज धर्मा ने, ओके आपको पता है कि नहीं, is a matter of fact, let me just tell you, Anant Ambani का ये प्री वेडिंग था ना, ये धर्मा प्रोडक्शंस नहीं किया था पूरा मैनेज, देखो आप कभी, राइट, क्योंकि they are good at making these sets and all of that, right, yes. तो आज वो सेट्स वेट्स तो बनाते ही है अपने वो मूवीज के लिए, इतना वो बनाना पड़ता है भाई उनको, तो यहाँ पे भी बनवा दिया उन्होंने टकाटक, राइट। तो आज धर्मा ने क्या किया दोस्तों, रिलायंस के लिए पूरा क्या है ये इवेंट मैनेज किया है, आप ऐसा समझ लो, ठीक है। तो आज दोस्तों ये B2B हुआ कि नहीं? ये एब्सोल्युटली हुआ। अभी आप समझो धर्मा कहाँ का है, let's say for example वो दिल्ली का है, ये कहाँ पे है फॉर एग्जांपल ये महाराष्ट्र का है, और ये इवेंट चलो धर्मा मैं समझता हूँ, चलो जामनगर का है ऐसा समझ लो। और ये इवेंट भी कहाँ हुआ है, इवेंट भी जामनगर में हुआ है। तो do you realise my dear friends यहाँ पे कि अगर Place of Supply हम लोग ले लेंगे जामनगर, ओके, तो क्या हो जाएगा, CGST और गुजरात SGST लग जाएगा, जबकि रिसीपेंट कहाँ पे महाराष्ट्र में, नहीं मिलेगा ATC। तो इसीलिए अगर दोस्तों रिसीपेंट क्या है दोस्तों याद रखना, अगर रजिस्टर्ड हुआ तो Place of Supply झक मार के हमको उसी का लोकेशन लेना पड़ेगा, that is Maharashtra. Are you getting it my dear friends? Okay. पर वही रिसीपेंट अगर अनरजिस्टर्ड है तो क्या लेना पड़ेगा, that place my dear friends, okay, that place my dear friends where the event is actually held, and that is what, Jamnagar, Gujarat. Are you getting it my dear friends? समझा ना, समझ में आ रहा है कॉन्सेप्ट? अच्छा, पर याद रखना दोस्तों, यही केस में where the recipient is unregistered and the event is held outside India, तो क्या हो जाएगा Place of Supply? तो sir that place where the event is held outside India, तो आउटसाइड इंडिया नहीं बेटा, आउटसाइड इंडिया नहीं है, हम उसको इनसाइड इंडिया ले लेंगे। कहाँ पे इनसाइड इंडिया कहाँ पे? तो बोला लोकेशन ऑफ रिसीपेंट। तो रिसीपेंट का जो भी लोकेशन है वो ही आ जाएगा क्या as the place of supply. कब? In case of the fact when the recipient is unregistered and the event is held outside India. तो आउटसाइड से हम लोग इनसाइड लेके आएंगे, और इनसाइड में भी कहाँ बोलेंगे कि डीम्ड कंज्यूम कहाँ किया गया है, वहीं जहाँ पे लोकेशन ऑफ रिसीपेंट है। Is that very clear? Yes. Why? Because GST is a destination based tax. Okay, तो गवर्नमेंट ऐसे ही मानता है कि यहाँ पे डीम्ड डेस्टिनेशन LOR है, ठीक है। समझा क्या एक आउट ही? Yes sir, okay perfect. उसके बाद दोस्तों 12(8) आता है।
12(8) में क्या सीखा हम लोगों ने बताइए? तो बात की है हम लोगों ने ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गुड्स के बारे में, ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गुड्स सर्विस, ठीक है। तो आज समझिए दोस्तों फटाफट से, आज HUL ने गुड्स भेजने हैं कहाँ पे? डी मार्ट को। HUL है महाराष्ट्र में, डी मार्ट है गुजरात में। Okay perfect. दूसरा क्या है यहाँ पे? Goods are handed over to GTA in Maharashtra only. Okay, तो आपका फैक्ट्री होगा फॉर एग्जांपल मुंबई में, तो आप मुंबई से कहाँ गए? थाने गए, जो भी मुंबई में ही आता है बेटा, महाराष्ट्र में ही आता है, राइट। और आपने क्या है, ओके, GTA को वो गुड्स क्या है दे दिए। ओके, पर याद रखना the freight paid to GTA was from DMart. तो क्वेश्चन ये है कि HUL consignor है और ये कंसाइनी है, करेक्ट। और HUL ने GTA को बोला है कि जा गुड्स भेज दे from okay your station, GTA station to whom, to Gujarat. तो यहाँ पे क्वेश्चन ये आता है कि GTA दे रहा है ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गुड्स सर्विस, तो उसका रिसिपेंट कौन है? Who is the recipient of GTA? GTA का रिसिपेंट कौन है? Is it HUL और is it DMart? Correct, it is DMart my dear friends, because at the end of the day the freight paid to GTA is paid by DMart. तो जो फ्रेट पे करेगा वही GTA के लिए भगवान है, वही उसका रिसिपेंट है, वही उसका बेटा कस्टमर है my dear friends. Got it? Yes, क्योंकि पैसा उसके एंड से फ्लो हो रहा है। ओके यस, तो फिर GTA status भी किसका देखेगा? DMart का। कि DMart अगर रजिस्टर्ड रिसिपेंट है तो प्लेस ऑफ Supply आंख बंद करके DMart का ही लोकेशन आ जाएगा, लोकेशन ऑफ रिसिपेंट। पर अगर DMart अनरजिस्टर्ड पर्सन है तो गवर्नमेंट ने बोला है wherever the goods are handed over to the transporter, that is GTA. Does that make sense my dear friends? अरे yes or no friends? Yes, okay, that's it, make sense. ठीक है, तो वो वहां पे हो गया सीन अपना, ठीक है। अच्छा, अभी 12 सबसेक्शन 9 किसके बारे में बात कर रहे हैं? ट्रांसपोर्टेशन ऑफ पैसेंजर सर्विस, ठीक है। तो आज इसमें क्लासिक एग्जांपल क्या है कि इंडिगो एयरलाइंस है दोस्तों, ठीक है, वो ट्रांसपोर्टेशन ऑफ पैसेंजर सर्विस दे रहा है किसको? मुझे, राइट, केएस को। अभी ये रजिस्टर्ड है महाराष्ट्र में, समझो मैं रजिस्टर्ड हूँ दिल्ली में, तो गवर्नमेंट क्या बोल रहा है, देख भाई अगर रिसिपेंट रजिस्टर्ड रिसिपेंट है तो Place of Supply क्या आ जाएगा? आंख बंद करके बेटा, भले ही मैंने फ्लाइट ली हो कहाँ से, दिल्ली से ली हो और मैं जयपुर जा रहा हूँ, it has nothing to do with where IndiGo is registered और where I am registered. Okay, Delhi छोड़ो, मैं तो बोलूँ यहाँ पे ऐसा पकड़ो आप अहमदाबाद से जयपुर चलो, it has nothing to do with that. तो मैंने अहमदाबाद से जयपुर की फ्लाइट ली है इंडिगो की, ओके, Place of Supply क्या है यहाँ पे? तो गवर्नमेंट ने बोला देख भाई रिसिपेंट तू रजिस्टर्ड है, तो झक मार के मैं तो इंश्योर करूंगा क्या कि Place of Supply क्या आ जाए तेरा, वही जगह जहाँ पे तू है, that is location of recipient. पर अगर तू अनरजिस्टर्ड है बेटा तो फिर जहाँ से तूने एम्बार्क की है अपनी जर्नी, राइट, तो अहमदाबाद से जयपुर में तूने जर्नी एम्बार्क कहाँ से किया, तेरा एम्बार्केशन पॉइंट क्या है? अहमदाबाद। ये जर्नी शुरू कहाँ से की है रे गाउटी, डिपार्चर कहाँ से है तेरा? अहमदाबाद। तो Place of Supply भी क्या आ जाएगा? Ahmedabad. Is that very clear my dear friends? Right, yes. तो रिसिपेंट रजिस्टर्ड है तो उसी का लोकेशन, नहीं है तो फिर that place where the passenger has embarked on a continuous journey. Is that very clear my dear friends? Yes. पर एक छोटा सा इसमें क्या है, ओके, एक क्वेश्चन आता है जो मैं आपको पूछना चाहता हूँ कि फॉर एग्जाम्पल दोस्तों बात आ रही है इंडियन रेलवेज की, <clears throat> बात आ रही है इंडियन रेलवेज की, तो इंडियन रेलवेज का पास दिव्या ने निकाला है, कहाँ का? तो भैया मुंबई सेंट्रल से लेके ओके अहमदाबाद का। वो हर रोज़ अप डाउन अप डाउन करती है, गुड्स यहाँ के वहाँ बेचती है, यहाँ के वहाँ बेचती है, what ever the case में। और ओके, और ये उसका एक मंथ का पास है, ठीक है, जो उसने खरीदा है। अच्छा, इंडियन रेलवेज रजिस्टर्ड है ऑब्वियसली मुंबई में, एंड दिव्या दोस्तों एक ओके, what if वो रजिस्टर्ड है एंड what if वो अनरजिस्टर्ड है। Let's contemplate both the opportunities. अच्छा, वो कहाँ की है? वो अहमदाबाद की है। तो दोस्तों रिसीपेंट अगर रजिस्टर्ड है तो सिंपल सी बात है, Place of Supply क्या आ जाएगा?
Location of recipient, because government उसे दिलवाना चाहता है TC. Why? Because my dear friends, आज याद रखने बहुत सारी कंपनीज का बहुत बड़े पैमाने पे खर्चा, ओके, आज किसकी तारीख में हो रहा है? ट्रांसपोर्टेशन में हो रहा है, क्योंकि आज मीटिंग्स करने कोई कहीं पे भी जा सकता है in a fraction of second. अभी मेरा एडिटर ही मुझे बता रहा था कि सर मई में क्या है, ओके, यहाँ से अहमदाबाद की टिकट 1300 की, अभी इससे ज़्यादा महंगी तो वंदे भारत की आती है भाई, 2000 की टिकट तो वंदे भारत की आती है, नॉनसेंस। उससे अच्छा तो मैं क्या है फ्लाइट में चला जाऊँ, राइट? ये केस है। तो मैंने बोला जा जाके आ जा भाई, मुंबई के अहमदाबाद तेरा फ्लाइट में जाने का सपना पूरा हो जाए। वो बात अलग है कि वो इंदौर रहता है, तो मैंने बोला ठीक है कोई बात नहीं, चीप थ्रिल हो जाएगा तेरा भी बेटा, ओके, ये केस। तो आज मैं सिर्फ यही बोलना चाहता था my dear friends, okay perfect. पर दोस्तों अनरजिस्टर्ड हुआ तो क्या हुआ? तो आपको पता है अनरजिस्टर्ड हुआ तो that place where the okay passenger embarks his journey, right? यानी फर्क पड़ता है कि पैसेंजर कहाँ से चढ़ा है। क्वेश्चन ये है दोस्तों कि मेरे पास एक मंथ का पास है और वो पास मुंबई सेंट्रल से लेके अहमदाबाद का है, तो आज एम्बार्केशन क्या पॉइंट होगा वो मुझे बता दीजिए यहाँ पे। ओके, एम्बार्केशन पॉइंट क्या होगा? तो एज यूजुअल दोस्तों लोगों ने लिखा है मुंबई, गलत। मैं क्या ऐसा नहीं कर सकता? अभी मेरे पास पास है, अज्यूम करो मेरे पास पास है एक महीने का, तो ऐसा नहीं हो सकता है कि ट्रेन मेरी छूट गई है 7 बजे की सुबह की, तो मैं क्या है बेटा बस में जा रहा हूँ अभी या फ्लाइट में जा रहा हूँ और पहुंच गया, पैसे सब खत्म हो गए, तो वापस फिर क्या है पास है मेरे पास, तो वापस जब आ रहा हूँ तो अहमदाबाद से आ रहा हूँ मैं क्या मुंबई ट्रेन में, तो उस केस में तो एम्बार्केशन पॉइंट मेरा अहमदाबाद हो गया। अच्छा ऐसा भी हो सकता है कि भाई वो ट्रेन पकड़ने के चक्कर में मैं गाड़ी में चला गया, तो मैंने टैक्सी ले ली, पर मैंने टैक्सी वापी तक ही ली है, फिर वापी से मैंने ट्रेन पकड़ ली, तो वहां पे तो एम्बार्केशन पॉइंट मेरा वापी होगा, because मैं तो कहीं से भी ट्रेन चढ़ सकता हूं ना, मेरे पास पास है भाई। ये सिनेरियो है। तो दोस्तों यहाँ पे मेरा एम्बार्केशन पॉइंट है ना दिव्या आंचल, वो डिटरमाइन करना मुश्किल ही नामुमकिन होगा, मुश्किल ही नहीं नामुमकिन होगा, और इसीलिए मेरा Place of Supply 12(9) के तहत आएगा भी नहीं, वो आएगा 12(2) के तहत, समझा? क्योंकि 12(9) में मेरा केस कवर हो ही नहीं सकता, तो फिर जहाँ पे आपका केस कवर नहीं हो सकता है उसके बाहर चले जाओगे और आपको गोद ले लेगा कौन? General provision, general rules, and that comes under 12 subsection 2, अनाथालय में चले जाओगे आप, ओके। और वहां पे ऑब्वियसली बात है बेटा, अगर सप्लायर को रिसीपेंट का एड्रेस पता है तो लोकेशन ऑफ रिसीपेंट, नहीं पता है तो सप्लायर का लोकेशन। तो बेसिकली इंडियन रेलवेज आपको पूछेगा नहीं आपका एड्रेस क्या है, समझा?
ओके, सिंपल सी बात। और इसीलिए दोस्तों उसी का लोकेशन आ जाएगा is the place of supply. इसीलिए मैक्सिमम केस में आप देखोगे कि पासिस में भी CGST और SGST ही लिखा होगा, ठीक है। ये केस है my dear friends. क्या ये कॉन्सेप्ट समझा आप लोगों को? तो ये कॉन्सेप्ट को बोलते हैं कि राइट टू यूसेज। क्या राइट टू यूसेज नहीं, राइट टू पैसेज, यानी बेसिकली जब आप एक पास लेते हो, okay, for future use, for future use, तो right to passage for future use के केस में दोस्तों you will rather go for 12(2), because 12(9) के तहत तो बेटा आपका एम्बार्केशन पॉइंट आएगा ही नहीं फ्रेंड्स। यस, ओके, ये केस, ठीक है। And last my dear friends जो मैं ख़त्म करूंगा वो 12(13 पे ख़त्म करूंगा, इंश्योरेंस सर्विस पे। तो यहाँ पे दोस्तों बात कर रहा हूँ मैं, okay, let's say for example कि आज मैक्स जनरल इंश्योरेंस ने, ओके, स्टॉक इंश्योरेंस लिया है किसका, मर्सिडीज का, ठीक है। तो आज दोस्तों my dear friends obviously Mercedes premium pay करेगा जनरल इंश्योरेंस वाले को, राइट, यस। अभी मर्सिडीज क्या है, रजिस्टर्ड पर्सन अगर है तो लोकेशन ऑफ रिसिपेंट ही आ जाएगा is the place of supply, और अगर वो अनरजिस्टर्ड पर्सन है तो फिर भी याद रखना सप्लायर के पास हमेशा रिसिपेंट का एड्रेस होगा ही वाइल इशूइंग हिम इंश्योरेंस। तो यहाँ पे भी रिसिपेंट का ही एड्रेस आ जाएगा as the place of supply. Does that make sense my dear friends? Yes sir. क्योंकि यहाँ पे लफ्ज ही यूज नहीं होंगे क्या कि अगर सप्लायर को रिसिपेंट का लोकेशन नहीं पता है तो ऐसे लफ्ज यूज होंगे ही नहीं। क्यों? क्योंकि हमेशा एक इंश्योरेंस कंपनी को सप्लायर को बेटा अपने पॉलिसी होल्डर का एड्रेस पता ही होगा, because वो छानबीन करके उसको पॉलिसी देता है, बेचता है और कवरेज देता है इंश्योरेंस का। Is that very clear my dear friends? Okay, तो दोस्तों did you just realise we were done with 12(2), 5, 7, 8, 9, 30। Okay, चलो फटाफट से क्या है, फटाफट से याद कर रहा हूँ। ओके, 12(2 क्या है दोस्तों, जनरल प्रोविजन। जनरल प्रोविजन में क्या हो जाएगा my dear friends, recipient अगर रजिस्टर्ड है तो लोकेशन ऑफ रिसिपेंट, नहीं है तो भाई सप्लायर को अगर रिसिपेंट का एड्रेस पता है तो रिसिपेंट का लोकेशन, नहीं पता है तो सप्लायर का लोकेशन। 12(5 में training and performance appraisal service, recipient अगर रजिस्टर्ड है उसी का लोकेशन, नहीं है तो जहाँ पे ट्रेनिंग हेल्ड है वही आ जाएगा प्लेस ऑफ सप्लाई। अच्छा, अगर 12(7 की बात करें, event organising service, recipient registered है उसी का लोकेशन, नहीं है तो फिर जहाँ इवेंट हेल्ड है वो लोकेशन। पर इवेंट हेल्ड है अगर आउटसाइड इंडिया तो Location of recipient, India में रिसिपेंट पे ले लेंगे। अच्छा, 12(8) में ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गुड सर्विस, तो आज रिसिपेंट रजिस्टर्ड है उसी का लोकेशन, नहीं है तो जहाँ पे मैंने जीटीए को गुड्स हैंड ओवर किए हैं। ओके यस। अच्छा, यहाँ पे ट्रांसपोर्टर बाय the way कोई भी हो सकता है, जीटीए बस एग्जाम्पल था, वो इंडिगो भी हो सकता है, वो इंडियन रेलवेज भी हो सकता है, कोई भी हो सकता है, राइट। अच्छा, 12(9) is transportation of passenger service. Okay, तो आज सिंपल सी बात है, रिसिपेंट को टिकट लेते वक्त पूछा जाएगा उसका GST नंबर है या नहीं है। अगर वो फिल नहीं करता है वो इन्फॉर्मेशन तो वो ऑब्वियसली नहीं है, अगर वो फिल कर देता है तो वो है, राइट। तो आज इस केस में अगर वो है तो Place of Supply आ जाएगा लोकेशन ऑफ रिसिपेंट, अगर वो नहीं है तो Place of Supply आ जाएगा क्या दोस्तों, that place where he embarks his journey. Okay, और उसके बाद क्या होगा my dear friends बताइए? अगर right to use, right to passage for future use होता है दोस्तों, तो उस केस में 12(9) नहीं 12(2) अप्लाई हो जाएगा। एंड 12(13) के केस में with respect to insurance service recipient registered है उसी का लोकेशन, नहीं है तो फिर भी उसी का लोकेशन आ जाएगा as the place of supply. दोस्तों समझा गया नहीं समझा आपको फ्रेंड्स? फ्रेंड्स आपको याद रह जाएगा, ये चीज रह जाएगा ना? यस। इसमें सब में कॉमन चीज क्या थी, अगर आप देखोगे तो बड़े पैमाने पे दोस्तों ये सभी सर्विसेज B2B दी जाती है, ठीक है, B2B दी जाती है दोस्तों, पर B2C भी दी जाती है, इसीलिए दोनों का क्या है उन्होंने केस एक्सप्लेन कर दिया है, ठीक है। पर मेजोरिटीली क्या है यहाँ पे B2B दी जाती है, और B2B में रिसिपेंट रजिस्टर्ड होता है, उसको ITC चाहिए, तो हम लोगों ने इंश्योर किया है कि Place of Supply वही हो जहाँ पे रिसिपेंट रजिस्टर्ड है, तो इसीलिए लोकेशन Place of Supply उस केस में हमेशा आएगा location of recipient, location of recipient, location of recipient. Is that very clear my dear friends? Yes, okay, ये केस। उसके बाद ओके नेक्स्ट अभी हम लोग ले लेंगे 12(3), 12(4), 12(6), 10, 11, 12, 14, ठीक है। पर इतना याद रहेगा आपको, इतना कॉन्सेप्ट क्लियर है आपका? यस। एग्जाम्पल भी कराऊंगा, आप टेंशन मत लो, पर पहले आप समझ लो, फिर क्या एक साथ एग्जाम्पल में अगर आप आंसर सही दे रहे हो तो उसका मतलब आपको कोई भी कंफ्यूजन नहीं है। भाई एक्टिंग करनी पड़ेगी। ओके फ्रेंड्स, अभी जाओ, come on, let's do it guys, let's kill it.
Sir sound.
ओके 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 गाइस, आ भी जाओ आ भी जाओ आ भी जाओ। ओके दोस्तों, रिसेंटली मैंने एक अभी जोमेटो वाली एक बहुत इंपॉर्टेंट क्या है बेटा अमेंडमेंट्स डाली है, उसका एक शॉर्ट्स डाला है, क्या आप लोगों ने देखा वो चीज़? प्लीज़ देखिएगा और उसमें कमेंट कीजिएगा हंसमुख, because वो रील आपको बहुत हंसाएगी दोस्तों। ओके, करण सर ने बहुत अच्छी बढ़िया तरीके से एक्टिंग की है। ओके दोस्तों, बात करते हैं अभी फटाफट से ये सेक्शंस की। तो अगर मैं बात करता हूँ दोस्तों ओके 12(3) की my dear friends, तो 12(3) में my dear friends क्या बोला है? वेरी सिंपल, इतना ही बोला है कि यहाँ पे सभी सर्विसेज जो है in relation to what, immovable property, वो क्या है, ओके कैप्चर हो रही है, ठीक है। अच्छा याद रखना यहाँ पे my dear friends, यहाँ पे जब हम बात कर रहे हैं क्या, okay service in relation to immovable property my dear friends, okay तो कौन सी सर्विसेज आपको याद आती है पहले वो बताओ मुझे, चलो। ओके, कौन सी सर्विसेज इमूवेबल प्रॉपर्टी के रिलेशन में याद आती है वो फटाफट से लिख दो। तो मेरे को तो याद आती है कौन सी, कंस्ट्रक्शन, इंटीरियर डेकोरेशन, रेनोवेशन, फिर क्या है बताओ, hotel accommodation, renting of immovable property service, marriage hall service, अपना ये house boat and real estate agent. तो ये काफ़ी एग्जॉस्टिव लिस्ट है दोस्तों सर्विसेज की which are in relation to immovable property बेटा, इमूवेबल प्रॉपर्टी, इमूवेबल प्रॉपर्टी बेटा, immovable property. Are you getting it? Yes, okay, yes. तो जब भी इमूवेबल प्रॉपर्टी की बात हो रही है तो 12(3) को याद करिए। ओके, 12(3) के केस में my dear friends एक चीज याद रखना, जो भी ये सर्विस है जैसे कि कंस्ट्रक्शन सर्विस जो बेसिकली एक वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट सर्विस है दोस्तों, जहाँ पे गुड्स और सर्विसेज दोनों दिए जाते हैं और उसका बाइफर्केशन सामने वाले को नहीं पता, और ये सब हो रहा है in relation to immovable property, right. तो दोस्तों आपको याद होगा ओके आईटीसी में हम लोगों ने किया है कि वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट सर्विस का आपको नहीं मिलता है आईटीसी अगर वो आपने अपनी इमूवेबल प्रॉपर्टी के लिए लिया हो। तो दोस्तों do you realise कि रिसीपेंट यहाँ पे रजिस्टर्ड हो या अनरजिस्टर्ड हो, डजेंट मैटर, because जो रजिस्टर्ड रिसिपेंट है उसको भी नहीं मिलेगा कभी भी जीवन में आईटीसी। तो आज दोस्तों Place of Supply को उठा के उसके लोकेशन पे डालने का कोई सेंस ही नहीं है।
क्योंकि हम लोग क्यों वो एक्सरसाइज करते थे, Place of Supply उठा के रिसिपेंट के लोकेशन पे क्यों लेके जाते थे, सो that recipient को मिल जाए आईटीसी। पर यहाँ पे तो उसका आईटीसी वैसे ही 17(5) में ब्लॉक्ड है। Are you getting it? Yes. और इसीलिए गवर्नमेंट ने बोल दिया है कि मेजरली ये जो क्या है सर्विसेज है in relation to immovable property, उसका मुझे आईटीसी रिसिपेंट को नहीं दिलवाना, और इसीलिए मैं ये एक ही चीज़ करूंगा और वो है ये कि यहाँ पे मैं दो बाइफर्केशन नहीं बनाऊंगा कि रिसिपेंट रजिस्टर्ड हुआ और रिसिपेंट अनरजिस्टर्ड हुआ, तो क्योंकि रिसिपेंट को कभी भी मिलेगा ही नहीं आईटीसी, तो कोई क्वेश्चन ही नहीं है to put the place of supply to location of recipient. इसीलिए एक ही Place of Supply आएगा कि where the place of supply here in this case will be that place where the immovable property is situated. समझा? यस। और अगर वो इमूवेबल प्रॉपर्टी आउटसाइड इंडिया है तो भैया वो इवेंट मैनेजमेंट की तरह आ जाएगा कि भैया हम लोग उसे इंडिया में खींच कर लेके आएंगे और वो हो जाएगा location of recipient as the place of supply. Does that make sense my dear friends? Yes, okay, perfect. अभी नया नया ताजा ताजा इसके रिलेशन में एक अमेंडमेंट आया है, सुन लो बेटा, सुन लो बंधु, बंधु मेरे बंधु। सिचुएशन 1 क्या है सुनो। तो दोस्तों आज ऐसा कुछ हुआ है कि एक एडवर्टाइजिंग कंपनी है, उसको कॉन्ट्रैक्ट मिला होगा कहाँ से, let's say Flipkart से या जोमेटो से कि भैया तू मुंबई के स्ट्रीट्स पे मेरी एडवर्टीजमेंट ओके चला दे। कैसे? होर्डिंग्स पे। तो ये एडवर्टीजमेंट कंपनी ने क्या किया, प्रॉपर उसका सब क्या है डिजाइनिंग, लोगो, क्रिएटिव पूरा बनाया और फिर कॉल किया किसको my dear friends? Okay, classic example है ब्राइट आउटडोर मीडिया को, जो बहुत सारे क्या है होर्डिंग्स को ओन करते हैं इन मुंबई, राइट, परफेक्ट। तो आज उन्होंने उनको बुलाया और बोला देख भाई मुझे ये वर्ली सीलिंग के यहाँ पे जितने भी होर्डिंग्स है वो सब चाहिए, क्योंकि वहाँ पे सब क्या है पॉश लोग आते हैं, तो उनकी नज़र अगर पड़ेगी तो डेफिनेटली वो लोग जोमेटो से ऑर्डर करेंगे, वैसा कुछ उनका था, राइट। तो आज दोस्तों ब्राइट आउटडोर मीडिया ने क्या किया, वहाँ के 100 होर्डिंग क्या है दे दिए एक महीने के लिए भाड़े पे, जिसमें एक होर्डिंग का भाड़ा था 1 लाख रुपया, तो 1 करोड़ का कॉन्ट्रैक्ट करवा दिया भाई, राइट। और क्या है 100 होर्डिंग का जगह रेंट पे दे दिया उस एडवर्टाइजिंग कंपनी को जिसको जोमेटो का एड वहां पे चलवाना है। और वो एडवर्टाइजिंग कंपनी ने ऑब्वियसली क्या किया होगा, आगे जाके वो कॉस्ट पास ऑन कर दिया होगा जोमेटो को, राइट, कुछ मार्जिन ऐड करके या फिर है भाई what ever the case में भी, ओके, वो अपने को उससे फर्क नहीं पड़ता। अपने को इस बात से फर्क पड़ता है कि ये ब्राइट आउटडोर मीडिया ने जो सर्विस एडवर्टाइजिंग कंपनी को दी है, ओके, वो सर्विस क्या है, is it advertisement service और is it renting of space का सर्विस? रेंटिंग ऑफ स्पेस का सर्विस, क्योंकि वो स्ट्रक्चर जहां पे ये एड चल रही है वो एड थोड़ी ब्राइट आउटडोर ने बनाई है, वो जगह आउटडोर क्या है मीडिया की थी जहां पे वो एड लगी है। तो आज मैंने वो जगह भाड़े पे दी है, ओके, वो स्पेस भाड़े पे दी है, और इसीलिए वो क्लासिक एग्जांपल बनता है 12(3) का। एंड 12(3) के तहत दोस्तों इसका Place of Supply आ जाएगा location of immovable property. Does that make sense my dear friends?
आज ज़ोमैटो ने एडवर्टीजमेंट कंपनी को बोला कि एक अच्छी सी एड वैड बनवा दो, आप क्रिएटिव्स बनवा लो, मॉडल्स को हायर कर लो, जो भी है शूट वूट वगैरह कर लो। पर यार एडवर्टीजमेंट कंपनी ने ये पूरा दारोमदार क्या है ब्राइट आउटडोर मीडिया को ही दे दिया है कि भाई तू ही क्या है क्रिएटिव सिलेक्ट कर, फोटोशूट सिलेक्ट कर, तू ही लोकेशन भी बता कि कहाँ ये होर्डिंग आना चाहिए, फिर भले ही वो तेरा होर्डिंग हो या किसी और का, डजेंट मैटर, ठीक है। तो ये सब कॉल अभी कौन ले रहा है? Bright outdoor media. तो बेटा ब्राइट आउटडोर मीडिया आपको क्या लगता है सिर्फ जगह रेंट पे दे रहा है? नहीं भाई, वही सब क्रिएटिव कॉल्स ले रहा है, वही सब क्या है स्काउट कर रहा है locations which is best for Zomato's ad. और इसीलिए ये इस बार रेंटिंग ऑफ स्पेस से सर्विस से ज्यादा और दे रहा है, और वो है एडवर्टीजमेंट सर्विस। और इसीलिए दोस्तों vendor advertisement service advertisement company को दे रहा है, और एडवर्टीजमेंट कंपनी वही चीज दे रही है जोमैटो को। ऐसा समझ लो कि वो एडवर्टीजमेंट कंपनी ने ओके अपना काम आउटसोर्स कर दिया है completely to whom? To Bright Outdoor Media. Are you getting dear friends? Yes. तो यहाँ पे क्या 12(3 आएगा? नहीं, यहाँ पे 12(2 आएगा। 12(2 मैंने बोला था advertisement service to private companies 12(2 में आता दोस्तों। यस और no my dear friends? Yes sir. और इसीलिए यहाँ पे ओके 12(3 not applicable हो गया, 12(2 एप्लीकेबल हो जाएगा। I hope that makes sense. Absolutely correct. Okay yes, okay ये केस था। अच्छा 12(4 फटाफट से बताओ, कोई रेस्टोरेंट है, केटरिंग है, फिटनेस है, ब्यूटी पार्लर है, यानी कि सैलून है, राइट? सैलून बेटा, क्या बेटा? Salon. Are you getting it? Yes. तो यहाँ पे Place of Supply क्या होगा? वो रेस्टोरेंट जहाँ पे आपने क्या पाव भाजी ने वड़ा पाव खाया था, वो केटरिंग जहाँ पे बेटा आपने ओके ओके आज क्या है तवा भेल खाई थी, ऐसा एक कॉन्सेप्ट है अभी आजकल, राइट? ओके, या फिर कोई भी वो भिन्न भिन्न प्रकार का सुशी ने, वुशी ने, मोमो ने, चोमो ने, जो भी है वो सब खाया था। फिटनेस, वो जिम जहाँ पे आपने एक्सरसाइज की थी। ब्यूटी पार्लर यानी कि वो सैलो जहाँ पे आपने बाल कटवाए थे, वही जगह जहाँ पे ये सब सर्विस परफॉर्म हुआ है, वही हो जाएगा Place of Supply. तो मुझे एक बात बताइए my dear friends, आज विराट कोहली ने अपनी शादी कहाँ की थी? इटली में। इटली में की थी बेटा, और वहां पे वो लेके गया था कमलेश केटरर्स को, राइट राइट। तो कमलेश केटरर्स रजिस्टर्ड मुंबई में भाई, मुंबई में रजिस्टर्ड है, वो घाटकोपर का है माँ कसम, पर वो केटरिंग दे रहा है कहाँ पे? ये विराट भैया को इटली में। तो आज दोस्तों Place of Supply क्या आएगा यहाँ पे?
Place of supply बेटा इटली ही आएगा यहाँ पे गाउटी, ऐसा मत बोलना सर कमलेश ने तो सर्विस दी है विराट कोहली को तो लोकेशन ऑफ रिसिपेंट आ जाएगा because यहाँ पे इवेंट हेल्ड आउटसाइड इंडिया। नहीं भाई, यहाँ पे इवेंट का कोई सीन ही नहीं है यार, समझा? Don't confuse yourself okay with 12-3 and 12-7। यहाँ पे बस इतना ही बोला है, जहां सर्विस दिया है वही आ जाएगा Place of Supply. तो सर्विस दिया है कहाँ पे? Italy, place of supply Italy. Is that very clear? Okay done, ठीक है, that's it. अच्छा डन है बॉस। फिर नेक्स्ट 12-6 क्या है? 12-6 से event related to cultural event, artistic, sporting, entertainment event, amusement park. Okay, तो आज आप कोई इवेंट में जा रहे हो, कोई कॉन्सर्ट में जा रहे हो, या फिर क्या है कोई स्टैंड अप कॉमेडी देखने जा रहे हो, या कोई थिएटर में जा रहे हो, या कोई सिंपल सी बात है दोस्तों, आप कोई अम्यूजमेंट पार्क में जा रहे हो, doesn't matter. Place of supply क्या होगा? वही जगह जहाँ पे ये इवेंट हेल्ड है। Do you realise यहाँ पे अलग अलग क्या है कि रिसीपेंट रजिस्टर्ड है अनरजिस्टर्ड है, वो देने की कोई जरूरत नहीं, because ये पर्सनल कंजम्पशन के लिए हो रहा है ये चीज, समझ रहे हो आप? Next 12-10 service is supplied on board a conveyance. तो do you realise कि जैसे goods on board a conveyance supply हुआ था वैसे सर्विस ऑन बोर्ड दिया जा रहा है, तो Place of Supply क्या आएगा? Simple, first scheduled departure point of the conveyance. तो जैसे गुड्स सप्लाइड ऑन बोर्ड में गुड्स जहां से ऑन बोर्ड हुए थे, यहां पे बोला है first scheduled departure point of the conveyance. Are you getting it? समझा? यानी कि अगर आज समझो चेन्नई दिल्ली मुंबई है और दिल्ली मुंबई के फ्लाइट के बीच में मैंने कोई डिवाइस रेंट पे लिया था क्योंकि मुझे मूवी देखनी है या गेम्स खेलनी है, राइट? तो मैंने तो ये सर्विस कम कंज्यूम किया है दिल्ली से मुंबई के लेग के बीच में, but first schedule departure point इसका क्या था दोस्तों? Let's say Jaipur. तो फिर सिंपल सी बात है, Place of Supply क्या आएगा? जयपुर, क्योंकि एम्बार्केशन पॉइंट क्या था? Jaipur. Is that very clear my dear friends? Yes. Okay, next 12-12 banking and broking service. यहां पे दोस्तों याद रखना, बैंक को अगर रिसीपेंट का एड्रेस पता है तो Place of Supply recipient का एड्रेस आ जाएगा, नहीं पता है तो बैंक का ही एड्रेस आ जाएगा। पर दोस्तों क्वेश्चन में आपको ये एक्सप्रेसली नहीं दिया होगा, क्वेश्चन में आपको इशारों में बात की होगी। क्या बेटा? इशारों में। और इशारा क्या दिया होगा बेटा? इशारा ये दिया होगा कि ऐसा बोला होगा, Axis Bank is giving locker service to Miss Divya, an account holder of Axis Bank.
तो account holder of Axis Bank का मतलब क्या, एक्सिस बैंक के पास दिव्या का एड्रेस होगा कि नहीं होगा? होगा, तो दिव्या का ही एड्रेस आ जाएगा Place of Supply. पर ऐसा बोला है कि Axis Bank is giving locker service to Divya who is an account holder of Kotak Bank, तो Place of Supply क्या आ जाएगा दोस्तों? Axis Bank location, because Axis Bank के केस में यहाँ पे जो सर्विस दिया जा रहा है उसमें जो रिसिपेंट है वो एक्सिस बैंक की अकाउंट होल्डर नहीं है, वो कोटक की है। समझा? Is that very clear? Yes, ये केस है। तो ये इशारों में बात होगी और वो भी मैंने लिख दी है, तो सतर्क रहिएगा, सावधान रहिएगा। ओके, बस इसमें एक चीज़ करेक्शन करनी है। 12(8) में दोस्तों अभी ये चीज़ क्या है एप्लीकेबल नहीं है आपको, तो ये अगर आपके पास मेरा चार्ट बुक पहुंच गया है दोस्तों, नहीं पहुंचा है तो प्लीज़ मंगा लीजिए, 6 घंटे में पूरा रिवाइज करवाऊंगा, एग्जाम के दिन में बहुत हेल्पफुल हो जाएगा आपको। ओके, तो ये काट देना प्लीज़। हाँ, और एक और चीज़ यहाँ पे यह छोटा सा रह गया था, ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गुड्स में याद रखना, satellite launching service is nothing but transportation of goods service, right? कि आप सैटेलाइट लॉन्चिंग सर्विस दे रहे हो तो ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गुड्स सर्विस में ही वो क्लासीफाई हुआ है, तो 12(8) में ही उसका Place of Supply determine करवा के दे देना। Also new information, satellite launching service पहले सिर्फ इसरो देता था तो एग्जेम्प्ट हुआ करता था, अब कोई भी दे रहा है तो एग्जेम्प्ट हो जाए। तो अदानी ने भी अगर सैटेलाइट लॉन्च करवा दिया, अंबानी ने भी सैटेलाइट लॉन्च करवा दिया, exempt exempt exempt. Okay, because government wants to clearly, okay, focus on improving the space tourism and also, okay, activities that can be done in space. Okay, तो ये हम लोगों में वो क्षमता है कि हम वो कर सकते हैं, तो डेफिनेटली दोस्तों गवर्नमेंट ने भी उसका साथ दिया है। ओके, अब दोस्तों सिर्फ दो ही बाकी है, 12(11) एंड 12(14। 12(11 क्या है देखो फटाफट से, टाइम पास। अगर कोई फिक्स्ड लाइन है, लीज सर्किट है, इंटरनेट लीज सर्किट है, केबल कनेक्शन है या फिर डिश एंटीना है, राइट, जो आपके घर पे लगता है, राइट, या फिर आपका क्या है ब्रॉडबैंड कनेक्शन है इंटरनेट का, तो वो जहाँ पे इक्विपमेंट इंस्टॉल हुआ है वही आ जाएगा Place of Supply. तो जनरली इक्विपमेंट इंस्टॉल कहाँ होता है? आपके टेरेस पे, तो Place of Supply भी क्या आ जाएगा आपका टेरेस, राइट। अच्छा, postpaid mobile and internet service है my dear friends, तो यहाँ पे ऑब्वियसली आपने वोडाफोन को अपना दिया होगा एड्रेस, तो आपका बिलिंग एड्रेस जहाँ पे आपका बिल आता है वही आ जाएगा Place of Supply. अच्छा, अगर प्रीपेड की बात करें दोस्तों तो सुनिए, यहाँ पे दो बातें हो जाएंगी। ओके, पहली बात कि आज एयरटेल जो है वो अपने डिस्ट्रीब्यूटर या रीसेलर को दोस्तों दे रहा है सर्विस, और दोस्तों लास्ट है अपना सब्सक्राइबर, ठीक है।
ये केस। तो आज my dear friends यहाँ पे सिनेरियो क्या है, यहाँ पे सिनेरियो इतना ही है, सबसे पहला ट्रांजैक्शन ये दोनों के बीच में और दूसरा ट्रांजैक्शन ये दोनों के बीच में। तो एड्रेस टू डिस्ट्रीब्यूटर गवर्नमेंट ने बोल दिया भैया डिस्ट्रीब्यूटर का तो बिलिंग एड्रेस है मेरे पास, तो यही इसका ही एड्रेस हो जाएगा क्या, Place of Supply. पर दोस्तों डिस्ट्रीब्यूटर और क्या है सब्सक्राइबर के बीच में गवर्नमेंट बोलता है जहां पे उसने वो वाउचर सोल्ड किया होगा, होता था ना प्रीपेड वाउचर ऐसे स्क्रैचिंग करने का वगैरह वगैरह, राइट, तो वो जहां पे सोल्ड हुआ है वही हो जाएगा उसका Place of Supply. अरे समझोगे नहीं तो यार, यस और नो, यस ओके। और दोस्तों अगर क्या है वही प्रीपेड का कनेक्शन दोस्तों क्या है आपने इंटरनेट के थ्रू किया है, पेटीएम के थ्रू या फिर क्या है जीपे के थ्रू या फिर आपने उनके वेबसाइट के थ्रू कर दिया है, तो भैया अगर क्या है रिसिपेंट का एड्रेस है सप्लायर के पास तो रिसिपेंट का लोकेशन नहीं है तो फिर सप्लायर का location. That's it my friends, got it. अच्छा 12-14 दोस्तों मैं सिर्फ इतना ही बोलूंगा, ओके। ये क्या है पहले वो सुन लो। CG SG, I am so sorry, advertisement service अगर दिया जाता है to CG SG UT statutory body, इनको अगर आप देते हो दोस्तों ये सर्विस, तो याद रखना ओके उन्होंने ये पैरामीटर्स दिए हैं ओके, जिसके बेसिस पे my dear friends आप क्या करेंगे उसका बाइफर्केशन, ठीक है। मैं एक दो एग्जांपल दे देता हूँ क्या है, पर ये देखो ये इसके बहुत कम चांसेस है आने के, तो इसको इग्नोर ही करना, पर फिर भी मैं आपको समझा देता हूँ। फॉर एग्जाम्पल दोस्तों, अगर फॉर एग्जाम्पल ऐसा केस है कि आज मेरा कंपनी है ब्राइट आउटडोर मीडिया, बराबर, जिसके पास क्या होर्डिंग्स वगैरह है, तो आज होर्डिंग्स के थ्रू क्या है उन्होंने करवा दिया क्या एडवर्टीजमेंट सर्विस। तो आज इलेक्शंस आ रहे हैं तो मोदी जी के सब फोटो जगह सब जगह क्या है उन्होंने डाल दिया। ऐसा नहीं कि मुझे वोट दो, पर कुछ डाला होगा उन्होंने जो काम किया उसका क्या है ऐड वगैरह डाला होगा, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, राइट ओके। बीच में आपको पता है कि नहीं ये बहुत बड़ा क्या है एक मिस स्पेलिंग हो गया था मोदी जी से, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के बदले, okay if you all know this और not I don't know, but ऐसा सीन था कि जो टेलीप्रॉम्प्टर होता है, मोदी जी ऐसे ही नहीं बोलते, वहाँ पे सामने एक टेलीप्रॉम्प्टर होता है जो उनको बताता है क्या बोलना है उनको, तो वहाँ पे लिटरली उन्होंने बेटी बचाओ बेटी पटाओ <laughs> बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ बोल दिया था वहाँ कसम। तो वो क्रेजी था वो भाई, वो तो भाई उनको भी ऐसा लगा ये क्या बोल दिया मैंने भाई, तो ऐसा सीन था। ये तो मोए मोए हो गया अपना, तो नॉनदलेस ओके। तो दोस्तों आज ऐसा सीन है कि भैया उनका बजट कितना है 10 करोड़ का, ठीक है। तो आज उन्होंने ब्राइट आउटडोर को बोला है देख भाई मेरे ओके तू 100 होर्डिंग लगा दे कहाँ पे, महाराष्ट्र में, तू 200 लगा दे तमिलनाडु में, अपना रीच है नहीं वहाँ पे, ठीक है, तो 300 हो गई है, और 200 तू लगा दे केरला में, वहाँ पे भी रीच बढ़ाना अपने को, ठीक है। ये तो आज यहाँ पे कितने हो गए ये 500, राइट। तो गवर्नमेंट क्या बोलता है, देखो भैया 10 करोड़ मल्टीप्लाई बाई 100 डिवाइडेड बाई 500, 1/5, समझा। 10 करोड़ मल्टीप्लाई बाई 200 मल्टीप्लाई बाई 500, ऐसे करके बेसिकली जो भी आता है रेशियो उतना Place of Supply वहाँ पे कंज्यूम हुआ है। Are you getting it my dear friends? तो वैसे उन्होंने अलग अलग पैरामीटर्स दिए हैं, ठीक है, ओके, कि यहाँ पे जितने न्यूज़पेपर्स आपने बांटे वो ले लो, यहाँ पे जितने नंबर ऑफ पैम्पलेट बांटे वो ले लो, नंबर ऑफ होर्डिंग्स जो बांटे वो ले लो, यहाँ पे लेंथ ऑफ रेलवे ट्रैक, तो आज ट्रेन्स पे भी होता है ना एड्स, तो let's say railway track है 10 किलोमीटर का, तो 5000 किलोमीटर महाराष्ट्र में फॉल होता है, 5000 किलोमीटर गुजरात में होता है, और क्योंकि वो ट्रेन मुंबई से अहमदाबाद की है, समझा, तो उसका उतना अगर क्या है लेंथ है अगर वो ट्रैक का, तो भैया 5000 डिवाइडेड बाई 10,000 मल्टीप्लाई बाई क्या है 5 करोड़, वैसा, ठीक है। यहाँ पे भैया के भाई जितने भी अपने नंबर ऑफ कस्टमर्स है वो आ गए, नंबर ऑफ रेलवे टिकट्स है, ओके, नंबर ऑफ आपके क्या है स्टेशंस है, यहाँ पे नंबर ऑफ व्यूअर्स है, नंबर ऑफ सिनेमा हॉल्स है, नंबर ऑफ इंटरनेट सब्सक्राइबर्स है और नंबर ऑफ टेलीकॉम सब्सक्राइबर्स है, वो आप ले लेना एंड अकॉर्डिंगली क्या है इस तरह से डिवाइड कर देना। Is that very clear my dear friends? Yes sir. मुझे लगता है नहीं आएगा because last 10 attempt क्या इसके पहले सर्विस टैक्स था, तो सर्विस टैक्स में भी सेम ही कॉन्सेप्ट था, पोपोस करके था, place of provision of service, तो वहाँ पे भी कभी नहीं पूछा था, तो इग्नोर ही करना आप, यहाँ तक ही क्या है फटाफट से पढ़ लेना। ओके यस, वापस दोस्तों आगे जाने से पहले मैं वापस क्या है अभी जो मैंने करवाया वो कर देता हूँ, फिर पूरा फटाक से एक बार रिवाइज करवा देता हूँ, सुन लीजिएगा आंख बंद करके। 12-3, ओके, 12-4, 12-6, 12 7 8 9 हो गया था, 10 आ जाएगा यहाँ पे, 12 11, 12 12, 12 14, ठीक है। चलो फटाफट से बताओ 12-3 क्या है दोस्तों, services in relation to immovable property, तो Place of Supply क्या आ जाएगा, लोकेशन ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी पर, अगर वो आउटसाइड इंडिया है तो लोकेशन ऑफ रिसिपेंट। यहाँ पे दोस्तों बात कर रहे हैं हम लोग किसकी, केटरिंग की, ब्यूटी पार्लर की, फिटनेस की और दोस्तों रेस्टोरेंट की, तो जहाँ पे वो सर्विस परफॉर्म हुआ है वही Place of Supply आ जाएगा। यहाँ पे दोस्तों अलग अलग टाइप के भिन्न भिन्न इवेंट्स है, आर्टिस्टिक है, कल्चरल है, एंटरटेनमेंट है, अम्यूजमेंट पार्क है, तो जहाँ वो इवेंट हो रहा है वही होगा Place of Supply. यहाँ पे services on board a conveyance, तो क्या आ जाएगा, फर्स्ट शेड्यूल डिपार्चर पॉइंट।
अच्छा, 11 के केस में आपका वो टेलीकॉम आ जाएगा, तो उसमें अगर पोस्टपेड है तो billing address of the subscriber, prepaid है तो डिपेंड करता है, अगर एयरटेल ने बेचा है अपने रीसेलर को तो रीसेलर का एड्रेस, रीसेलर ने बेचा अगर फाइनल सब्सक्राइबर को तो जहाँ पे वो वाउचर सोल्ड हुआ है वो आ जाएगा। अगर दोस्तों बात कर रहे हैं क्या वो डिश एंटीना वगैरह की, तो जहाँ पे इक्विपमेंट हेल्ड है वो आ जाएगा। अगर इंटरनेट के थ्रू प्रीपेड का किया है तो भैया रिसीपेंट का एड्रेस पर सप्लायर को पता है तो रिसीपेंट का, नहीं पता है तो सप्लायर का। उसके बाद दोस्तों 12-12 दोस्तों हम लोगों ने क्या किया था, बैंकिंग एंड ब्रोकिंग। तो आज अगर क्या है रिसीपेंट आपका अकाउंट होल्डर है तो भैया रिसीपेंट का एड्रेस, नहीं है तो सप्लायर का एड्रेस हो गया। यस बेटा, આવડે છે કે નહીં? હવે कॉन्फिडेंस આવે છે? कॉन्फिडेंस આવે છે? Yes sir, okay. अभी दोस्तों फटाफट से क्या है, आप अपने हिसाब से एक बार क्या है, मैं चाहूँगा कि आप फटाफट से क्या है ये चार्ट को एक बार देख लीजिए, टका टक टका टक सर्विस वाले चार्ट को देख लीजिए। मैंने बहुत ही शॉर्ट तरीके से दिया है पर सब इंफॉर्मेशन किया है कवर दोस्तों, कुछ छोड़ा नहीं है अपन ने, बाकायदा स्टैट्यूटरी अपडेट भी ले लिया है, समझा, बट थोड़ा टेक्निक से लिखा है इसीलिए आपको कम लग रहा है। ओके, पढ़ो इसको। ओके, मैं फटाफट से क्या है एक मिनट में उसको वापस पूरा रिवाइज करवाऊंगा and you should be in a position to recollect every god damn thing in this world. Okay, बोलो यस सर बेटा, बोलो भाई। ओके दोस्तों फटाफट से let's do it, let's do it, let's do it my dear friends, फटाफट से कम ऑन दोस्तों, फटाफट से 12-2 की अगर बात करें my dear friends, come on दोस्तों, अगर 12-2 की बात करें my dear friends, फटाफट से आ जाओ आ जाओ आ जाओ। ओके, तो 12-2 की बात करें my dear friends तो फटाफट से सबसे पहले जनरल प्रोविजन, यानी जो भी क्या है 12-3 से लेके ओके 12-14 तक अगर नहीं आ रहा है my dear friends तो वो आ जाएगा 12-2 के अंदर। एंड यहाँ पे my dear friends याद रखना, रिसीपेंट अगर रजिस्टर्ड पर्सन है तो लोकेशन ऑफ रिसीपेंट, रिसीपेंट अगर रजिस्टर्ड नहीं है तो भाई सप्लायर को अगर रिसीपेंट का एड्रेस पता है तो फिर क्या है रिसीपेंट, और अगर नहीं पता है तो सप्लायर का ये एड्रेस आ जाएगा the place of supply. उसके बाद my dear friends 12-2 के बाद सीधा मैं जाऊंगा 12-5 की तरफ। Okay, training and performance appraisal services, तो training and performance appraisal service में रिसीपेंट क्या है दोस्तों, रजिस्टर्ड उसी का लोकेशन, नहीं है तो फिर भैया that place where the training is held. उसके बाद दोस्तों मैं 12-7 की तरफ जाऊंगा, इवेंट मैनेजमेंट सर्विस, रिसीपेंट अगर रजिस्टर्ड है उसी का लोकेशन, नहीं रजिस्टर्ड है तो that place where the event is held, और इवेंट हेल्ड अगर आउटसाइड इंडिया है और रिसीपेंट अनरजिस्टर्ड है तो उस सिचुएशन में दोस्तों रिसीपेंट का लोकेशन ही आ जाएगा as the place of supply. उसके बाद 12-8 बोल रहा है ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गुड सर्विस, तो यहाँ पे my dear friends recipient registered है उसी का लोकेशन, रजिस्टर्ड नहीं है तो that place where the goods are handed over to him. 12-9 में क्या आ जाएगा my dear friends, 12-9 में बात की ट्रांसपोर्टेशन ऑफ पैसेंजर सर्विस की, तो रिसीपेंट रजिस्टर्ड है तो उसी का लोकेशन, नहीं रजिस्टर्ड है तो फिर that place where Passenger has embarked the journey. उसके बाद दोस्तों हम लोगों ने 12-13 किया था इंश्योरेंस सर्विसेज, जहाँ पे क्या रिसीपेंट रजिस्टर्ड है उसी का लोकेशन, अगर रिसीपेंट रजिस्टर्ड नहीं है तो सप्लायर को जो रिसीपेंट का एड्रेस पता है वो रिसीपेंट का एड्रेस ही आ जाएगा as the place of supply. फिर हम लोगों ने दिया दोस्तों क्या 12-3 में हम लोगों ने क्या किया, service in relation to immovable property, तो वो हो जाएगा क्या लोकेशन ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी। पर दोस्तों अगर वो इवेंट है, अगर वो प्रॉपर्टी आउटसाइड इंडिया तो आ जाएगा दोस्तों लोकेशन ऑफ रिसीपेंट। अगर बात कर रहे हैं हम लोग दोस्तों रेस्टोरेंट की, केटरिंग की, फिटनेस की, ब्यूटी पार्लर की, तो जहाँ वो है वही आ जाएगा Place of Supply. अगर हम बात करें कोई इवेंट में जाने की या कोई अम्यूजमेंट पार्क में जाने की, तो जहाँ पे वो इवेंट है वही आ जाएगा Place of Supply. अगर हम बात कर रहे हैं दोस्तों बैंकिंग सर्विस की या इंश्योरेंस सर्विस की, तो उस केस में जहाँ वो बैंकिंग, अगर वो बैंकिंग वाले को उसका वो अकाउंट होल्डर है तो उसी का लोकेशन, नहीं है तो फिर बैंक का लोकेशन। और बात कर रहे हैं दोस्तों अगर टेलीकॉम सर्विस की, तो उस केस में क्या हो जाएगा भैया, पोस्टपेड बिलिंग एड्रेस। प्रीपेड में अगर वो बात कर रहे हैं रीसेलर की, तो रीसेलर का address, reseller to final subscriber, तो उसमें जहाँ पे वाउचर सोल्ड होता है इंटरनेट के थ्रू। सप्लायर को अगर रिसीपेंट का एड्रेस पता है तो रिसीपेंट, नहीं पता है तो सप्लायर का लोकेशन। और अगर क्या डिश एंटीना वगैरह हो रहा है तो जहाँ पे equipment. Yes, we are done my dear friends. अच्छा, एक था सर्विस ऑन बोर्ड कन्वेंस, तो उसमें याद आ जाएगा my dear friends क्या हो जाएगा, correct, that place where the first scheduled departure point is there. Got it? क्या आप रेडी है वन कॉन्सेप्ट वन क्वेश्चन के लिए? Yes, let's do it. और एक क्लियरली इंस्पायर्ड है my dear friends, okay, with the recent Ambani, Bhambani नहीं बेटा, Ambani wedding, okay, yes, pre wedding, sorry my bad, pre wedding. पर उसके पहले छुट्टू मुट्टू पहले कर देते हैं, छुटक मुटक कर देते हैं बेटा, कॉन्फिडेंस आ जाएगा उससे, और मुझे भी मोर सो। क्वेश्चन 6 कर दे फटाफट से मेरे लिए, पता क्या होगा यहाँ पे। महेंद्र गोयल जो है एक इंटीरियर डेकोरेटर है बेटा, ओके, वो हरीश जैन को सर्विस दे रहे हैं in relation to immovable properties. Okay, 12-3 आ जाएगा, यस सर। अभी मुझे बता, अगर ओके याद रखना ये सप्लायर है और ये रिसीपेंट है, ठीक है। और ओके, तो आज केस क्या है, सबसे पहले ये दिल्ली में है, रिसीपेंट चेन्नई में है और प्रॉपर्टी इन यूएस में है, क्या होगा place of supply? Yes, location of recipient Chennai. Second के केस में क्या आ जाएगा my dear friends बताओ? तीनों क्या है इंडिया के अंदर है, तो सिंपल सी बात है, आज जहाँ पे इमूवेबल प्रॉपर्टी है वही आ जाएगा Place of Supply, Delhi आ जाएगा, ठीक है, यस परफेक्ट। अरे चेन्नई क्यों आएगा, दिल्ली आएगा, अरे पगली दिल्ली, चेन्नई तो है भी नहीं यहाँ पे। ओके यस, Next, Flipkart registered in Mumbai approaches Monk Media to advertise their brand on the streets of Mumbai after designing creatives and deciding the locations of hoarding. Monk approaches Bright Outdoor Media, a hoarding company that rents out 100 hoardings in Mumbai for 1 month, where they are providing renting of space service. Okay, for one hoarding 1 lakh rupees. Determine the place of supply. Okay, with respect to the service provided by Bright Outdoor Media. बताओ क्या होगा? यस, क्लियरली दोस्तों यहाँ पे रेंटिंग ऑफ स्पेस का सर्विस चल रहा है, तो यार 12(3) आ जाएगा। तो लोकेशन ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी, तो होर्डिंग्स मुंबई में है, तो Place of Supply भी आ जाएगा Mumbai. Got it? Yes. Baba Elaichi based in UP approached Monk Media in Mumbai to advertise their brand on the streets of Lucknow. Monk outsourced the entire project, okay, to Bright Outdoor, where the Bright Outdoor would be making responsible for creative shoots, scouting locations. In this case, what shall be the place of supply of service provided by Bright Outdoor Media to Monk Media? तो क्लियरली एडवर्टीजमेंट, और एडवर्टीजमेंट के केस में my difference 12(2) आ जाएगा। तो आज ब्राइट आउटडोर क्या लोकेशन ऑफ रिसिपेंट जानता है? यस, कहाँ पे है वो? मुंबई। Place of Supply भी आ जाएगा Mumbai, because Monk Media is registered in Mumbai. Is that very clear? Yes sir. अब यहाँ पे आ जाओ, चलो let's see कितने किसमें कितना है दम, तररम पम पम। ओके आ जाओ फटाफट से। बात कर रहे हैं दोस्तों, Mister Mukesh Ambani registered in Ludhiana, okay, Punjab, enters into a contract with an event management company Mr. okay, which is run by Mr. Anil for organizing his son's wedding in Jamnagar at an agreed consideration of 100 lakhs. Okay, yes. तो यहाँ पे कौन किसको सर्विस दे रहा है? करेक्ट, अनिल सर्विस दे रहा है दोस्तों किसको? मुकेश भाई को, राइट। अच्छा, तो इस केस में मुकेश भाई जो है वो, तो इसका Place of Supply क्या आएगा? तो सर देखो इवेंट मैनेजमेंट सर्विस है, रिसिपेंट अगर रजिस्टर्ड है तो रिसिपेंट का लोकेशन आ जाएगा। तो सर ये भैया पंजाब में रजिस्टर्ड है तो Place of Supply आ जाएगा पंजाब। अरे यस और नो? यस, ओके। तो ये पहला वाला हुआ, समझा? Yes. Next, Anil book Taj Lands End, okay, in Jamnagar for 5 nights for a consideration of 10 lakhs for all the guests of Mukesh Ambani, right. तो आज दोस्तों यहाँ पे बेसिकली होटल अकोमोडेशन सर्विस है ताज की, तो Place of Supply क्या आएगा यहाँ पे? That place where the hotel is situated as per 12(3), as per 12(3), तो वो आ जाएगा क्या? जामनगर।
Next, he also took his guests like Mark Zuckerberg, Bill Gates to nearby amusement park like Vantara that is situated in Rajkot, where the admission fee was 1000 per person. तो यार अम्यूजमेंट पार्क आ जाएगा क्या दोस्तों? That place where the amusement park is situated क्या आ जाएगा? 12-6। ठीक है। अच्छा एक और चीज़ था, भूल गया मैं यहाँ पे। He also booked Royal Caterers for providing catering service at the venue for 15 lakhs. तो केटरिंग सर्विस आ जाएगा दोस्तों 12-4 के तहत। तो आज केटरिंग कहाँ दिया है? जहाँ पे शादी है। शादी कहाँ पे है बेटा? जामनगर में। तो Place of Supply भी क्या आ जाएगा? जामनगर। ठीक है, yes. Next is Anil paid the freight for transportation of goods for all guest by handing over them to IndiGo Airlines at the Mumbai airport. क्या हो जाएगा? तो यहाँ पे ओके सिंपल सी बात है, इंडिगो ने बेटा क्या ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गुड्स सर्विस दिया है अनिल को। ओके अनिल को, क्योंकि सब अनिल पे ही बिलिंग हो रहा है भाई। फिर अनिल आगे बिलिंग करेगा क्या मुकेश को, वो बात अलग। पर अभी इंडिगो और अनिल के बीच में हो रहा है, और अनिल एक रजिस्टर्ड पर्सन है जो यहाँ पे क्लियरली लिखा है दोस्तों, अगर आप देखेंगे तो। और इसीलिए Place of Supply आ जाएगा क्या? दिल्ली। दिल्ली आएगा यार, क्या कर रहे हो तुम लोग? एक उठी, अबे मुंबई क्यों आएगा? देखो ना किसको सर्विस दिया है, उसका स्टेटस देखो पहले। रजिस्टर्ड है तो वही आ जाएगा, नहीं है तो फिर बोला है ना, इसीलिए मैंने क्वेश्चन पूछो अपने आप से कि वो ऐसी सर्विस है जो B2B वाली है या ऐसी सर्विस है जो B2C वाली है फालतू। और B2B वाली है तो उसका एक लिस्ट करवाया अलग से मैंने, जो यहाँ पे है। भाई क्या कर रहे हो तुम लोग? मैंने क्यों क्लब किया है ये सब सर्विसेज को यहाँ पे और इसको यहाँ पे? क्योंकि ये सब B2B में दी जाती है बड़े लेवल पे, और ये नहीं दी जाती है। ऐसा समझो कि ये B2C ही दी जाती है। तो यहाँ पे क्या है, दो ऑप्शंस है, यहाँ पे एक ही ऑप्शन है, समझा? फालतू आंसर मत दो, सोच समझ के आंसर दो आप। 12-8। Next, all guests were taken from Mumbai to Ahmedabad and then to Jamnagar, where they were requested to throw their SIM cards and insert Jio SIM cards which are supplied to them in Ahmedabad by their distributor. तो distributor to final subscriber का transaction हुआ यहाँ पे, and the SIM cards were sold in Ahmedabad. तो Place of Supply क्या आएगा यहाँ पे? क्लियरली दोस्तों एज पर 12-11 वो आ जाएगा क्या? अहमदाबाद। ठीक है। Next, everyone chose to take prepaid SIM cards, but Ranveer chose to take postpaid SIM card of Jio where he mentioned his billing address at Chennai. तो Place of Supply क्या आ जाएगा? सिंपल, ये पोस्टपेड यूजर है दोस्तों, तो चेन्नई आ जाएगा। अगेन 12-11।
Anil hedged a risk of any uncertain event by taking a general insurance from its, okay, अपने ही क्या है बेटा, क्या है बेटा, फादर इन लॉ है, पिरामिल इंश्योरेंस लिमिटेड, अपने ही समधी जी है बेटा ये। ओके, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा बताओ? 12-13। Is that very clear? Yes sir. Next, Mr. Anil also made sure that the guests have cash at all times during the events, and to facilitate that he had installed ATMs of SBI at various intervals. It was seen that Dhoni, who is based in Ranchi, also is an account holder of SBI, was procuring service from SBI ATM for a certain fee in Jamnagar. क्या होगा? जामनगर के एक SBI ATM से वो बंदा क्या है बेटा ट्रांजैक्शन कर रहा है और वो खुद SBI का अकाउंट होल्डर है। Place of Supply क्या आ जाएगा? Yes absolutely correct, Ranchi. Because supplier को रिसिपेंट का एड्रेस पता है, बैंक को रिसिपेंट का एड्रेस पता है, तो रांची आ जाएगा। Next, Ranbir and Alia, unregistered person in GST, were taken to nearby local markets of Jamnagar, where the shopkeeper sold them their handicraft goods over the counter, where the shopkeeper asked them their address so that the customized handicraft goods can be delivered at their home. तो place of supply क्या आएगा यहाँ पे? ओके, अच्छा, at their home यहाँ पे लिखना, at their home in Jaipur, ये रह गया था लिखना। Okay, at their home in Jaipur, तो Place of Supply आ जाएगा करेक्ट जयपुर, समझा? यस। तो बस इतनी सी ही बात बोलनी थी तो बोल दिए मैंने। Did you realise the power of one concept one question दोस्तों? क्या लग रहा है आपको ये हेल्पफुल था? क्योंकि मैंने एक ही में क्या है जितनी भी सर्विसेज है मैक्सिमम इंपॉर्टेंट सर्विसेज सब कवर कर दी है वहां पे। ओके, सब कवर कर दिए माँ कसम। Okay, so much so that जो 10(1) CA का अमेंडमेंट है वो भी डाल दिया है। तो if it's empowering please अपने क्या दोस्तों से व्हाट्सएप ग्रुप्स में शेयर करिए और सर को हेल्प करिए ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक क्या है पहुंचाने में। करना है दोस्तों। दिव्या ठीक है, यस डन। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग खत्म करते हैं Place of Supply. ओके, अच्छा एक छोटा सा कॉन्सेप्ट रह गया था, my bad, वो उसके बाद कर देंगे, ठीक है। And that is section 9। Section 9 के रिलेशन में दोस्तों क्या बात हो रही है बताओ? सेक्शन 9 के रिलेशन में यही बात हो रही है कि सुनो भाई, देखो दो कॉन्सेप्ट्स हैं यहाँ पे। पहला, ऐसे सेक्शन 9 तो एक ही कॉन्सेप्ट के बारे में बात करता है, मैं दूसरा कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस कर रहा हूँ, सुनिए। वो बोल रहा है देखो अगर LOS and POS अगर TWI में है तो भैया उसको आप क्या है नियरेस्ट, ओके नियरेस्ट कोस्टल स्टेट या union territory where the nearest place of appropriate base line is located, वो ले लीजिए। ओके, इशारा किस बात की तरफ है दोस्तों? ओके, आज समझिए बात को। एक बहुत अच्छा सा एग्जाम्पल मैंने खुद बनवाया है, देखो ये क्या हो गया यहाँ पे। ओके देखो, सुनो, अभी आज अगर ऐसा केस है कि ये महाराष्ट्र है, बराबर, और यहाँ पे mister KS as an interior decorator registered है, ओके, और कोई स्ट्रक्चर है, फॉर एग्जांपल एक एग्जांपल है, क्लासिक एग्जांपल हाजी अली का, राइट, वो स्ट्रक्चर ओके हाजी अली का my dear friends, वो TWI पे है, टेरिटोरियल वाटर्स ऑफ इंडिया पे है। अब आप समझो कि यार यहाँ पे रेनोवेशन सर्विस करवाना उनको, तो LOS तो आ जाएगा महाराष्ट्र, POS में क्या लिखूँ यार, क्या लिखूँ यहाँ पे, अरेबियन सी लिख दूँ? भाई गाउटी अरेबियन सी अगर लिख भी दूंगा तो क्या फर्क पड़ेगा, because at the end of the day do you realise, अरे do you realise कि आज समझिए आप इस बात को कि आज इंडिया तो divided into state and union territories है, तो मैं डिटरमाइन क्या कर पाऊंगा फिर, कुछ कंक्लूड ही नहीं कर पाऊंगा मैं अगर मैं लिखूंगा महाराष्ट्र एंड अरेबियन सी के बीच में ट्रांजैक्शन हुआ है तो। यहाँ पे या तो कोई स्टेट का नाम होना चाहिए या तो कोई यूनियन टेरिटरी का। तो गवर्नमेंट ने बोला ठीक है ये मत ले ले, तू ले ले क्या यहाँ पे नियरेस्ट coastal state या फिर union territory of the nearest appropriate base line, ठीक है, यस, और इसीलिए यहाँ पे तू लिख क्या Maharashtra. Is that very clear my dear friends? Yes sir. पर दोस्तों what if ये स्ट्रक्चर बियॉन्ड TWI होता, यानी बियॉन्ड 12 नॉटिकल माइल्स होता तो, क्योंकि वो तो सेक्शन 9 में कवर्ड नहीं है। सेक्शन 9 में वही कवर्ड है which is up to the 12 nautical miles, यानी up to okay the territorial waters of India, उसके बियॉन्ड भी तो इंडिया है ना, up to 200 nautical miles EEZ। तो उसका क्या कि अगर कोई स्ट्रक्चर EEZ में है तो गवर्नमेंट ने बोला जो आपका स्ट्रक्चर देखो अप टू TWI है उसका सेक्शन 9 के तहत आ जाएगा LOS and POS, पर जो उसके बियॉन्ड है that is EZ, ठीक है। यहाँ पे UTGST act में उन्होंने बोला है कि इसको हम संबोधित करते हैं एज अदर टेरिटरी। क्या संबोधित करते हैं as other territory. So apart from Ladakh, Lakshadweep, Andaman Nicobar, Chandigarh and Diu Daman and Dadra Nagar Haveli, other territory भी आएगा जो क्या है, ओके, एरिया है बियॉन्ड TWI। तो आज इस सिचुएशन में क्या होगा पता है, LOS तो महाराष्ट्र ही आ जाएगा because मैं रजिस्टर्ड वहाँ पे हूँ, पर POS में लिखूंगा other territory which is basically a union territory. तो यहाँ पे ट्रांजैक्शन किसके बीच में हुआ है, between one state and one union territory, and thereby यहाँ पे लग जाएगा क्या IGST। Does that make sense? क्योंकि ये एक इंटरस्टेट Supply माना जाएगा। अरे कड़ला तुला कि up to 12 nautical miles nearest coastal state में ले जाओ, पर बियॉन्ड that वो अपने आप में एक यूनियन टेरिटरी है, ऐसा मान लो आप, राइट। ये केस चेक कर लो बेटा क्या है scene. Miss Gauri Khan, an interior decorator registered in Maharashtra, is renovating structure that is situated in Arabian Sea. Maharashtra से 10 नॉटिकल माइल दूर है और गुजरात से 13, तो क्या लूंगा मैं? Absolutely right, Maharashtra. और दूसरा अगर दोस्तों बात कर रहे हैं हम लोग गौरी खान की, an interior decorator registered in Maharashtra is renovating a structure that situated on Arabian Sea 100 nautical miles from the base line where the nearest coastal state is in Maharashtra. तो क्या लेंगे आप? महाराष्ट्र मत बोलना, चमाट मारूंगा बेटा, आप लिखेंगे वहां पे अदर टेरिटरी, समझा, जो अपने आप में क्या है, एक union territory. Did you get it my dear friends? और वहां पे बोल दिया जाएगा IGST, ठीक है। Perfect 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 perfect, okay done, that's it. एक छोटा सा बस और एक पार्ट था जो मुझे बताना था, और ये है ना, okay, section 8 of, okay, it's covered under explanation to section 8 of IGST Act.
basically in the definition of intra state supply, and ये इंट्रोडक्शन में हम लोगों ने किया था, तो आप वहाँ पे जाके ये लिख देना एग्जाम्पल कि आज इन्फोसिस मुंबई है, वो फॉर एग्जाम्पल इन्फोसिस बॉस्टन को सप्लाई कर रहा है service without consideration in the course of business, right. तो यहाँ पे याद रखना ये दोनों को है ना ऐसा बोला जाएगा कि डिस्टिंक्ट पर्सन के बीच में ट्रांजैक्शन हुआ है। तो डिस्टिंक्ट पर्सन की डेफिनेशन 25(4) 25(5) के अंदर तो कवर होती है, पर एक्सप्लेनेशन टू सेक्शन 8 में भी कवर होती है। एंड अकॉर्डिंगली दोस्तों ये डिस्टिंक्ट पर्सन के बीच में सप्लाई हुआ ऐसा माना जाएगा और इसके तहत दोस्तों डीम सप्लाई में आ जाएगा 71C के अंदर, समझा। तो डिस्टिंक्ट पर्सन का एक और क्या है डेफिनेशन आपको पता होना चाहिए, बस वो बताना था दोस्तों, ठीक है, done, that's it my dear friends. एक नंबर हम लोगों ने पूरा कंप्लीट कर दिया। अभी क्या Place of Supply, क्या आपको कॉन्फिडेंस आ रहा है दोस्तों? Say yes in the chat box कि किल करेंगे सर, किल करेंगे हम लोग। Okay friends, so the next chapter my dear friends is TDS. Absolutely yes, it's TDS. फटाफट से आ जाओ, बात करते हैं दोस्तों अगर TDS की, टैक्स डिडक्टेड एट सोर्स। तो यहाँ पे सिचुएशन क्या है, हम लोग बात कर रहे हैं दोस्तों TDS under which section, under section 51 audit, yes. तो दोस्तों यहाँ पे अगर हम लोग बात कर रहे हैं my dear friends, okay, तो फिर याद रखिए यहाँ पे सिंपल सी बात हो रही है कि आज अगर कोई सप्लायर है, क्या दोस्तों, अगर कोई सप्लायर है दोस्तों, वो अगर क्या है कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू अगर करता है where the taxable value is more than 2.5 lakhs my dear friends, right. तो please mark the word two things, one is contract value and second is taxable value. Okay, तो contract value of those taxable supplies that you are doing should be more than 2.5 lakhs, where the recipient my dear friends is either department of CG, SGUT, local authority, government agencies, authority or board or body which is set up by parliament, state legislature, या फिर खुद गवर्नमेंट का स्टेक है where more equity is basically is where the equity is more than 51%, right. And last is my dear friend societies अगर है setup under Society Registration Act by a CGSGLA या फिर पब्लिक सेक्टर यूनिट, तो ये डेफिनेटली क्या है नोटिफाइड लिस्ट आपको याद रखनी पड़ेगी। Not very difficult but yes very easy. और इनमें से अगर कोई रिसिपेंट्स है तो डेफिनेटली आपके TDS के प्रोविजंस ट्रिगर हो जाएंगे। और याद रखना जब जब रिसिपेंट सप्लायर को पेमेंट करेगा तब तक वो TDS काट के पेमेंट करेगा। Okay perfect. और याद रखना जैसे ही रिसिपेंट TDS काट देता है, ऐसा ही नहीं कि सप्लायर का ये नुकसान हुआ है, सिंपल सी बात है, TDS जब भी क्या है रिसिपेंट काटेगा वो अगले महीने की 10 तारीख को दोस्तों ओके उसे जमा कर देगा, और जैसे ही वो जमा कर देगा सप्लायर के ई कैश लेजर में वो पैसा आ जाएगा। ठीक है, यस। अभी पॉइंट यहाँ पे ये है कि एक एक चीज़ों पे थोड़ा और डाइसेक्ट करते हैं। याद रखना मैंने वर्ड यहाँ पे बोला है कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू, तो बात हो रही है कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू की और ना कि इनवॉइस वैल्यू की। तो आज कॉन्ट्रैक्ट 10 लाख का है पर इनवॉइस 1 लाख का रेज हुआ है, तो इनवॉइस वैल्यू मत देखना कि invoice value is less than 2.5 lakhs तो सर TDS नहीं कटेगा। नहीं भाई, कॉन्ट्रैक्ट तो 10 लाख का हुआ है ना, फिर इनवॉइस तो मैं, और वो 10 लाख का कॉन्ट्रैक्ट हुआ है 10 महीनों के लिए, तो मैं हर मंथ क्या इनवॉइस 1 लाख का ही भेजूंगा आपको, और रिसिपेंट 1 लाख का ही पेमेंट करेगा, राइट। पर TDS किस पे कटेगा, 10 लाख पे या 1 लाख पे? तो याद रखना हमेशा TDS कटेगा at the rate 2%, at the rate 2% on what value, on the payment amount that you have remitted to the supplier. Okay perfect. तो आपका TDS का रेट पेमेंट वैल्यू पे ही क्या है मल्टीप्लाई होगा, वो ना ही इनवॉइस ना ही कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू पे होगा। तो जितना पेमेंट कर रहे हो उसमें से 2 टका काटो और दे दो भैया। ओके परफेक्ट, ये सिनेरियो है। Okay perfect. Next is my dear friends, ये एक बात करनी थी आपसे कि जैसे ही क्या है वो TDS deduct करके भर देता है तो ऑब्वियसली क्या है सप्लायर के ई कैश लेजर में तो आ जाएगा, but at the same time recipient को भी क्या है एक और कंप्लायंस करना पड़ेगा, और वो है ये कि रिसिपेंट को TDS सर्टिफिकेट देना पड़ेगा किसको, सप्लायर को। कब? Within 5 days from the date he has made remittance of TDS to government. Okay, from the date there is remittance of TDS to government. तो इशारा किस बात की तरफ है दोस्तों? इशारा इस बात की तरफ है my dear friends कि आज फॉर एग्जांपल मैंने TDS काटा है 1 अप्रैल को, मैं जमा कब करूंगा, 10 मई को। अब 10 मई को मैंने जमा किया है तो आज 11, 12, 13, 14, 15, 15 मई तक मुझे उसको दे देना है क्या, TDS certificate. अच्छा, अगर फॉर एग्जांपल मैं लेट पेमेंट करता हूँ तो 10 मई को नहीं, मैं फॉर एग्जांपल 20 मई को करता हूँ तो मुझे 25 मई तक उसको क्या है TDS certificate दे देना। Because आप ये सोचिए यहाँ पे फोकस क्या बोला है, कि जब आप TDS government को पहुंचा देते हो, जब आपने जमा कर दिया, फिर वो टाइम पे किया हो या लेट, डजेंट मैटर, जब जमा किया वहां से 5 दिन गिनना, ये कॉन्सेप्ट क्या लोगों का क्लियर नहीं होता है। और अगर आपने उससे लेट किया, यानी आपने 25 तारीख से लेट किया मेरे प्रीवियस एग्जाम्पल में, तो प्रतिदिन आपको 100 रुपया एज अ लेट फी लगेगा और maximum 5000 whichever is lower. Okay, perfect है दोस्तों, ठीक है। तो हम लोग को क्लैरिटी है कि रेट 2% TDS कटेगा। अच्छा, अगर ये सप्लाई जो सप्लायर ने किया है वो दोस्तों इंट्रा है तो TDS कटेगा in the form of intra, यानी कि CGST SGST 1% 1%। और अगर वो इंटर स्टेट है तो डेफिनेटली दोस्तों क्या कट जाएगा 2% एज IGST। Perfect. Deduct कब करना है तो very simple, okay, deduct at the time of payment करना है एंड ऑन पेमेंट वैल्यू करना है, और जिस दिन जिस महीने में डिडक्ट किया उसके अगले महीने की 10 तारीख को जमा कर देना है, और उसी महीने की 10 तारीख को, उसी अगले महीने की 10 तारीख को जब आप जमा कर रहे हो तभी आपको रिटर्न भी फाइल करना है GSTR 7, जहाँ पे आप बेसिकली ओके वो हिसाब किताब दिखाते हो कि कितनी किसका काटा है, किस वैल्यू पे काटा है, किस रेट पे काटा है, इंट्रा है, इंटर है, ओके ऑल ऑफ that. और अगर आपने क्या है दोस्तों काट तो दिया अप्रैल में और आपको जमा करना चाहिए था 10 मई को, वो आपने 10 जून को जमा किया, तो लेट जमा किया है, पैसा जो गवर्नमेंट के खाते में होना चाहिए था वो आपने अपने खाते में रखा है। तो my dear friends इस सिनेरियो में सिंपल सी बात है क्या हो जाएगा, ओके ऑब्वियसली आपको ब्याज लग जाएगा और वो ब्याज भी लगेगा दोस्तों एट the rate 18%। Okay, तो ये चीज़ भी आप बाकायदा याद रखिएगा। Okay, and the next part is my dear friends कि अगर आपने GSTR 7 late file किया, यानी 10th को फाइल करना चाहिए था आपने 15th को फाइल किया, तो अगेन यहाँ पे दोस्तों ओके एक अमेंडेड क्या है लेट फी लग जाएगा, that is 25 रुपया प्रतिदिन और maximum 1000 which ever is lower. ठीक है, परफेक्ट। अभी मेजर यहाँ पे दोस्तों क्या है, सम्स पे जो गूगली मारते हैं वो लोग इस पे मारते हैं कि आज सबसे इंपॉर्टेंट ये है याद रखना कि आज TDS कब डिडक्ट नहीं होगा। तो सबसे पहले एग्जाम सप्लाईज पे, क्यों? क्योंकि कंडीशन ही लिखी है कि भैया 2.5 लाख से ज़्यादा क्या होना चाहिए, तो बोला है टैक्सेबल सप्लाईज। तो अगर आपने एग्जाम सप्लाईज किया तो TDS बेटा कटेगा ही नहीं। ठीक है। दूसरा, no TDS shall be deducted when the LOS and POS is in state 1 and LOR is in state 2। अभी इसका मैं फटाक से तुरंत से क्या आपको इसका लॉजिक भी समझा देता हूँ, क्या है इशारा किस बात की तरफ है। देखिए सिंपल सी बात है, आज अगर सिनेरियो कुछ ऐसा है, राइट, कि ये सप्लायर है, ये रिसिपेंट है, right, and let's say service दिया जा रहा है in relation to let's say immovable property, okay, और ये इमूवेबल प्रॉपर्टी जो सिचुएटेड है वो कहाँ पे है वो भी देख लीजिए। तो ये है महाराष्ट्र, प्रॉपर्टी भी है महाराष्ट्र में और रिसिपेंट जो है वो है गुजरात में। ठीक है, तो यहाँ पे ऑब्वियसली बात है LOS कहाँ पे है, महाराष्ट्र, POS कहाँ पे है वो भी Maharashtra, as per 12(3) my dear friends, right. और सॉरी, तो यहाँ पे टैक्स कौन सा लग जाएगा? तो लग जाएगा CGST और महाराष्ट्र SGST, correct. तो do you realise since ये इंट्रा स्टेट सप्लाई है, यहाँ पे अगर TDS कटता भी है तो TDS भी कटेगा एज CNS। पर दोस्तों ये S कौन सा होगा? ये गुजरात SGST वाला S होगा। क्यों? क्योंकि रिसिपेंट तो बेटा कहाँ का है? वो तो गुजरात का है ना, तो वो तो जो TDS काट के जमा करेगा वो तो गुजरात को ही करेगा भाई। तो होगा क्या, वो जमा करेगा गुजरात के पास, पर सप्लायर कहाँ पे है? महाराष्ट्र में। और सप्लायर के ई कैश लेजर में तो वो पैसा जो रिसिपेंट ने गुजरात के पास जमा किया है वो सप्लायर को महाराष्ट्र कैसे दे सकता है अपने ई कैश लेजर के अंदर? Got it? तो यहाँ पे सप्लायर का नुकसान हो जाता और वो नुकसान गवर्नमेंट को नहीं होने देना था, और इसीलिए गवर्नमेंट ने बोला कि यहाँ पे रिसिपेंट टू TDS ही नहीं काटेगा, ठीक है। पर क्या ये दिक्कत आती है अगर ये महाराष्ट्र में ही होता तो? नहीं, क्योंकि वहाँ पे जो CGST और SGST होता वो महाराष्ट्र SGST होता, तो जमा भी महाराष्ट्र स्टेट गवर्नमेंट के पास होता और सप्लायर का ई कैश लेजर भी महाराष्ट्र स्टेट गवर्नमेंट के साथ ही मेंटेन्ड है, राइट? यस। अच्छा मुझे बताइए, अगर वो दिक्कत होती, अगर वो क्या ऐसा सीन ऐसा होता कि place of Supply यहाँ पे क्या होता, <clears throat> Gujarat होता, तो दिक्कत आती नहीं, क्योंकि रिसिपेंट भी गुजरात में है। यहाँ पे लग जाता क्या दोस्तों, IGST। Got it? IGST लग जाता तो आज गुना कहाँ हुआ है, जहाँ पे रिसिपेंट लोकेटेड है, राइट। तो सिंपल सी बात है, यहाँ पे कटता भी क्या, IGST। Okay, तो दोस्तों दिक्कत सिर्फ तभी होती जब my dear friends supplier और Place of Supply एक स्टेट में है और दूसरे स्टेट में ही क्या है, भलते ही स्टेट में है कौन, रिसिपेंट, और वो अगर वहाँ पे पैसा जमा करेगा तो सप्लायर को नहीं मिलेगा because supplier कोई और ही स्टेट में है। ओके, तो इसीलिए यहाँ पे बोल दिया है क्या, इसीलिए यहाँ पे बोल दिया है क्या दोस्तों, नो TDS, ठीक है। अच्छा, और दो चीज़ क्या है ऐड की गई है, अगर क्या है कोई PSU दूसरे PSU को सप्लाई कर रहा है, फिर या तो वो अपनी ही ब्रांच है या तो कोई ऑल टुगेदर अनदर PSU है। ओके, अपनी ब्रांच है यानी कि क्या SBI Mumbai दे रहा है सर्विस SBI Ahmedabad को, राइट, या फिर SBI service दे रहा है ONGC को। ओके, तो do you realise अपने ही डिस्टिंक्ट पर्सन को या ऑल टुगेदर अनदर PSU को, तो भी यहाँ पे TDS नहीं कटेगा, तो ये लोग TDS नहीं काटेंगे एज रिसिपेंट्स, ठीक है। और फिफ्थ ये है कि भैया ये जो स्पेसिफाइड रिसिपेंट्स की लिस्ट में मैंने आपको बताए थे ना, उनमें से वो कोई लोग अपने बिरादरी में सर्विस दे रहे हैं तो उनको भी क्या है TDS नहीं कटेगा। Is that very clear my dear friends? Yes, perfect है दोस्तों। तो यहाँ पे ये सीन सॉर्ट हो जाता है अपना, ओके, याद रखना बस। फटाफट से अभी OCOQ book में जाते हैं और ये ब्यूटीफुल सा चमचमाता सम करते हैं, ओके। अच्छा, देख लेना है हमेशा, याद रखना कभी भी TDS के सम में, और पक्का ये TDS का सम आएगा आएगा, लिख के रखना माँ कसम, 4-5 मार्क यहाँ पे मिल जाएंगे आपको। अच्छा, Manihar enterprises registered in Delhi, तो लिख लेने का कि सप्लायर कहाँ पे रजिस्टर्ड है भैया, दिल्ली में, तो LOS लिख देने का, ठीक है। और अक्टूबर महीने का आप क्या कंप्यूटेशन कर रहे हो चेक करो। Supply okay of stationery to fisheries department Kolkata, right. देखो वो जो भी सप्लाई कर रहा है ना, याद रखना किसको कर रहा है, गवर्नमेंट डिपार्टमेंट, गवर्नमेंट एजेंसीज, यानी वो स्पेसिफाइड रिसिपेंट वाले लोगों को ही कर रहा है, ठीक है। अभी इसमें वो कर रहा है क्या, फिशरीज डिपार्टमेंट ऑफ कोलकाता को, ठीक है। कितना कर रहा है, 260। सबसे पहले याद रखना, मैं आपको एक चेकलिस्ट दे देता हूँ। चेकलिस्ट क्या होता है, सबसे पहले ये चेक करो माँ कसम कि भैया टैक्सेबल सप्लाई जिसका contract value is more than 2.5 lakhs, पहले ये 2.5 लैक्स <clears throat> के ऊपर है कि नहीं वो चेक कर लो। वहीं पे अगर क्या है गाड़ी फंस जाती है तो ख़त्म बात। और याद रखना ये जो कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू है वो एक्सक्लूडेड होगा फ्रॉम GST, माने सिर्फ वैल्यू लेना है, इंक्लूसिव ऑफ GST नहीं, एक्सक्लूसिव ऑफ GST value लेना है, समझा। तो अगर इंक्लूसिव दिया तो एक्सक्लूसिव करो और फिर देखो कि वो 2.5 लाख से कम है या ज़्यादा, कम है तो नहीं है TDS, ज़्यादा है तो आ जाएगा, ठीक है। दूसरा आप क्या चेकलिस्ट करोगे बेटा, वेरी सिंपल भैया, वो LOS, POS और LOR वाला सीन चेक कर लो, ठीक है। और तीसरा वो PSU वाला चेक कर लो, और वो क्या है अपनी बिरादरी, अगर अपनी बिरादरी अपनी ही बिरादरी को दे रहे सर्विस, वो एग्जेम्प्टेड लिस्ट चेक कर लो, एज सिंपल एज that, ठीक है। तो फिर आपको क्या आइडिया आ जाएगा कि भैया ओके ओके। और एक और चेक कर लेना क्या कि सप्लाई जो है वो टैक्सेबल है एग्जेम्प्ट, एग्जेम्प्ट सप्लाई तो भी TDS नहीं आएगा। तो ये चार चीज़ चेक कर लेना, पहले तो थ्रेशोल्ड लिमिट, फिर तीन अपने जो क्या है एग्जेम्पशंस है वो जहाँ पे TDS deduct नहीं करना होता, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों सिंपल सी बात है, GST का रेट दिया है कितना, 18%, ओके। तो यहाँ पे दोस्तों याद रखना इंक्लूसिव ऑफ GST का क्या है, कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू है। तो आज दोस्तों 260 की बात करें तो 260 को में से अगर मैं क्या 18% निकालूँ तो यार जो भी वैल्यू हो 2 लाख के 50 के नीचे ही होगा, मैं लिख के दे सकता हूँ, बेसिक मैथ है ये तो पक्का दोस्तों यहाँ पे TDS नहीं कट रहा है, ठीक है। Second, supply of car rental service to municipal corporation of Delhi. <clears throat> 295, राइट। तो इसका अगर आप क्या है 18% इंक्लूसिव बेसिस से क्या है निकालोगे तो वैल्यू इसका आएगा 2,50,000। तो दोस्तों 2,50,000 अगर वैल्यू आता है तो क्या होगा, TDS काटना चाहिए या नहीं काटना चाहिए? नहीं काटना चाहिए। क्यों बेटा? Because exceeding 2.5 lakhs लिखा है, समझा? अच्छा ट्रिकी एडजस्टमेंट था ये। Third, supply of heavy machinery to PSUs located in Uttarakhand. Okay, क्या होना चाहिए बताइए? 5,90,000 है, 25,000 है, ठीक है। सबसे पहले वैल्यू टर्म्स में तो क्या है, कंडीशन फुलफिल होता है, 2.5 लाख से पक्का ज़्यादा है ये, ठीक है। दूसरा, क्या ये एग्जेम्प्टेड है? नहीं भाई, ये टैक्सेबल है बाकायदा। ओके, तीसरा याद रखना यहाँ पे LOS क्या है, देखो LOS तो अपना क्या है, दिल्ली है, POS कहाँ पे है और LOR कहाँ पे, ये आप मुझे बताएंगे। चलिए आप मुझे बताइए प्लेस ऑफ Supply क्या होगा, आपको तो पता है अभी क्या है प्लेस ऑफ Supply के प्रोविजंस। तो क्लियरली यहाँ पे मूवमेंट ऑफ गुड्स हो रहा है दोस्तों, और मूवमेंट टर्मिनेट हो रहा है यहाँ पे यूके में, तो यूके आ जाएगा, ये भी यूके आ जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे लग जाएगा IGST, और IGST का 2% यानी कि दोस्तों 2% IGST लग जाएगा। आप कौन सी वैल्यू पे लगेगा वो मुझे आप बताइए। 5,90,000 पे लगेगा, 5,90,000 में से 18% निकाल दूँ उस पर लगेगा या 25,000 पे लगेगा, वो आप बता दीजिए। बता दीजिए बेटा, शर्माइए मत, बिल्कुल शर्माइए मत, बता ही दीजिए बेटा, झिझकिए मत इसमें। एकदम सही बोला बेटा। ओके, 25,000 पे ही आएगा दोस्तों 2%, because मैंने हमेशा से बोला है कि भैया आज याद रखना TDS का रेट आप जो वैल्यू रेमिट करते हो, आप जो पेमेंट करते हो उस पर लगता है, ना कि कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू पे, समझा? यस, ये चीज़ है। Because कई बार आप समझो ऐसा हो सकता है, कई बार ऐसा हो सकता है कि आज 10 लाख का कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू है, राइट, और 2% में अगर क्या है 10 लाख पे मारो 20,000, पता चला साला ने इनवॉइस ही रेज किया 10,000 का, तो मैं पेमेंट कर रहा हूँ उसको 10,000, पर मुझे TDS काटना है 20,000, तो मैं क्या पेमेंट ही नहीं दूंगा क्या उसको? Are you getting it? इसीलिए उन्होंने क्या TDS का रेट हायर वैल्यू पे नहीं लोअर वैल्यू पे रखा है, वो वैल्यू जो आप रेमिट कर रहे हो, सो that आपको तो पता है कि अगर आप 10,000 रेमिट करो तो 10,000 का 2% है, तो डेफिनेटली वो लोअर अमाउंट ही होगा। आप समझ रहे हैं कि इस सिचुएशन को एस्केप करने के लिए उन्होंने ये वैल्यू लिया है। यस, ये लॉजिक दिया है मैंने आपको, सो that आप मन में भी ऐसा सोचो तो फिर ये थॉट के साथ आपका विजन बदल जाए कि हाँ ये यार सर ने बताया था, ये नहीं है। ओके, नेक्स्ट फोर्थ क्या दोस्तों, supply of taxable goods to Delhi office of National Housing Bank, a society established by government under SRA 1860। दोस्तों तो यहाँ पे भी 6,49,000 है, क्लियरली 18% निकालेंगे तो उसके नीचे ही आएगा अमाउंट, बट 2,50,000 के तो ऊपर ही आ जाएगा। तो यहाँ पे भी my dear friends definitely TDS कटेगा, पर यहाँ पे LOS भी दिल्ली में है, POS भी दिल्ली में है और LOR भी दिल्ली में है। Do you realise that my dear friends? Yes. तो यहाँ पे इंट्रा स्टेट लग जाएगा और C और S एक एक टका कटेगा। कितने पे, कितनी वैल्यू पे? 50,000 पे। समझा? Yes, 500 500। Okay perfect. Next, supply of printed books and printed postcards to West Delhi Post Office. Out of total contract value of 9,72,000, okay, 7 lakh, okay, is for exempt supplies and 272 is for taxable. तो दोस्तों exempt supplies को इग्नोर करो, टैक्सेबल सप्लाईज में से 18% निकालो। पता चलता है कि यार ये 18% जो है वो ऑब्वियसली बेटा आप समझो 2,95,000 से 18% निकाला तो 250 पे पहुंचे, तो 272 से 18% निकालेंगे तो 250 के नीचे ही पहुंचेंगे। सिंपल बेसिक मैथ है। तो बेटा ऑब्वियसली बात है कि यहाँ पे भी हम TDS नहीं काटेंगे because value threshold limit से एक्सीड ही नहीं हो रहा। Next, maintenance of street lights in municipal area of East Delhi. The maintenance contract entered into with Municipal Corporation of Delhi also involves replacement of defunct lights and other spares. However, the value of supply of goods is more than 25% of the value of composite supply. Okay, is that very clear? अभी देखो दोस्तों यहाँ पे है ना, ये क्लासिक एग्जाम्पल किसका है, किसका है? ये क्लासिक एग्जाम्पल है दोस्तों, ओके, एग्जाम सप्लाईज का अंडर एंट्री नंबर 3। ठीक है, तो ये पूरा एग्जाम सप्लाईज है my dear friends. इसके लिए यहाँ पे भी TDS नहीं कटेगा because आपको पता है कि TDS तभी कटता है जब होता है क्या, taxable supplies. Is that very clear my dear friends? Yes, okay. अभी फटाफट से दूसरा क्वेश्चन ले लो बेटा। आवड़े छे ने दिव्या, वर्षा, रेड्डी, अंजलि, सृष्टि, पूजा, रानी, आशीष, अरे यस और no? Yes, okay, yes, okay. Next, ये भी अच्छा क्वेश्चन है, सुन लो फटाफट से। A CG department located at UP is registered with Commercial Tax Department UP for deducting TDS. It enters into a contract with PSU registered under GST in the state of Delhi for supplying goods valued 3,50,000. The PSU argues that no tax is deductible by the CG as it is located outside the state of UP and therefore not liable to CGST, SGST, as it is local levy and IGST is not applicable if it is not located in another state. You are required to comment on this. बताओ क्या होगा दोस्तों। एक चीज़ हमेशा याद रखना, यहाँ पे अगर आपको कमेंट करना तो कर सकता है कि भैया आज ओके आप समझिए कि CG department located in UP is registered with Commercial Tax Department of UP for deducting TDS.
ठीक है। It enters into a contract with PSU registered under GST state of Delhi for supplying goods. Okay, तो सिंपल सी बात है, आज जो PSU है उसने डिसाइड किया है कि भैया मैं तो ये CG department को बेचूंगा, right, yes, okay, because CG department is registered as a TDS deductor, तो वो तो ऑब्वियसली रिसिपेंट ही होने वाला है। अब यहाँ पे दोस्तों CG वाला कहाँ पे है? यूपी में, और सप्लायर कहाँ पे है? दिल्ली में। और ऑब्वियसली बात है वो दिल्ली से यूपी माल बेच रहा है, तो सिंपल सी बात है यहाँ पे place of supply my bad UP ही हो जाएगा। तो यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पे तो IGST लग जाएगा भाई, इसमें कोई क्वेश्चन नहीं है। क्वेश्चन है कि भैया यहाँ पे PSU CG को क्या है, गुड्स या सर्विस दे रहा है, तो अपनी ही बिरादरी वाले लोग अपनी ही बिरादरी को सर्विस दे रहे हैं, तो इसीलिए वो हो जाएगा क्या केस जहाँ पे TDS नहीं डिडक्ट होगा, करेक्ट, यस। पर what would your answer be if instead of PSU private entity दोस्तों अगर दे रही है, तो आज सिंपल सी बात है PSU के बदले यहाँ पे प्राइवेट एंटिटी आ गया, तो क्या आंसर चेंज होगा? डेफिनेटली होगा यहाँ पे, राइट। एंड सिंपल सी बात है यहाँ पे 3.5 लाख का था सर्विस, सॉरी गुड्स, तो यहाँ पे डेफिनेटली क्या है TDS deduct होगा, okay. And yeah if it was an entity in private applicable rate of deduction is okay 1%, fine, ठीक है। तो यहाँ पे TDS definitely क्या है डिडक्ट होगा, because yes contract value जो है आपका टैक्सेबल सप्लाईज का is more than 2.5 lakhs और रिसिपेंट आपका क्या है स्पेसिफाइड रिसिपेंट्स की लिस्ट में आता है। Next, if the private entity undertakes works contract for above department in New Delhi, what would be the position of tax deduction when the contract value is 5 lakhs? तो ठीक है, फिर उस केस में भाई आज क्या होगा बताइए। तो अगर आप चेक करेंगे my dear friends, third वाला जो सिचुएशन है उसमें तुरंत फटाफट से देख लीजिए, LOS कहाँ पे है आपका बताइए, Delhi, okay. Would you be in the position of tax deduction if the contract value is 5 lakhs? तो आज if the private entity undertakes works contract for the above department in New Delhi, right? तो आज इस सिचुएशन में अच्छा यहाँ पे है ना उनको फ्रैंकली एक और इंफॉर्मेशन दे देना चाहिए था कि undertakes work contract service for an immovable property located in Delhi.
Then it would have made more sense, right. तो ये दिल्ली में है और फिर क्या है, ये तो भैया यूपी का है, तो यहाँ पे TDS इसीलिए नहीं कटेगा because obviously बात है LOS और POS जो है क्या दोस्तों तो दूसरे स्टेट में है और LOR completely दूसरे स्टेट में है, ठीक है। फोर्थ क्या है, disbursing officer has not paid the tax deducted in the month of February amounting to 2 lakhs under CGST and 2 lakhs under SGST to the government's account on the relevant due date, but has paid it on 14th May. Further return for that month is also filed on that date. What are the consequences of such failures? तो obviously बात है दोस्तों, अगर आपने क्या है टैक्स का जो TDS का अमाउंट है वो लेट पे किया है और रिटर्न भी लेट फाइल किया तो इंटरेस्ट और लेट फी दोनों लगेगा। कब से कब तक लगेगा? तो सिंपल सी बात है, आपके ड्यू डेट से जब आप वापस जमा कर रहे हो तब तक लग जाएगा, ठीक है। तो ये ट्रांजैक्शन कब हुआ था, उसका डेट क्या है बताओ, देखो पहले चेक करो। <clears throat> तो आज disbursing officer has not paid the tax deducted in the month of Feb, तो फेब में करना था, फेब में किया है डिडक्ट, तो आपको 10 मार्च को कर देना चाहिए था, पर आपने 10 मार्च के बदले 14 मई को किया है, समझा। तो उतने का इंटरेस्ट और उतने का क्या है डेफिनेटली दोस्तों आपको लेट फी भी लग जाएगा। तो फोर्थ वाले में चेक कर लीजिए, 10 मार्च से लेके 14 में 65 डेज होते हैं दोस्तों। कैसे एक बार गिन के बता देता हूँ दोस्तों। ओके, मार्च में 31 डेज होते हैं, उसमें से 10 चले गए तो बचे कितने, 21। अप्रैल में <clears throat> 30 और मई में अपन लेंगे 14, because 14 मई को ही आपने क्या है पेमेंट किया है, तो वो हो जाएगा 5 एंड वो हो जाएगा 65 days. Got it my dear friends? Yes. और यहाँ पे 25 रुपया प्रतिदिन फॉर 65 डेज और 1000, तो 1625 और 1000 which ever is, तो आ जाएगा कितना 1000। और फिर लास्ट बोला है department has issue TDS certificate to private entity on 31 May। तो अभी इशू कब कर देना चाहिए था? तो अगर फॉर एग्जांपल, अच्छा यहाँ पे एक गलती हो गई है ये बोल के कि भैया अच्छा यहाँ पे ये लोग को ये भी इंफॉर्मेशन दे देना चाहिए था कि उसने जमा कब किया है, रेमिटेंस कब किया है टैक्स का, राइट, एंड वो नहीं बताया है if I am not wrong. हाँ, तो हाँ नहीं सॉरी दिया है, my bad, 14th में दिया है, 14th में दिया है, यस। तो आज 14th में आपका ड्यू डेट है, सॉरी 14th मई को आपने क्या किया है, टैक्स पे किया है, वहाँ से 5 दिन आते हैं 19/5, तो 19/5 को इशू किया है, 19/5 से है, 19/5 is the due date और आपने इशू किया 31 मई को। तो जो भी है कि भैया आज 19 मई तक आपको कर देना चाहिए था, पर फिर क्या है 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, ओके। तो ऑब्वियसली यहाँ पे ओके जो 12 डेज है उसका क्या है, 100 रुपया लग जाएगा आपको, तो 1200 वो और 5000 which ever is lower. तो डेफिनेटली दोस्तों वो आ जाएगा कितना, 1200, ठीक है। That's it my dear friends. और ये भी क्या है यहाँ पे देख लेना आप, यहाँ पे 25 रुपया है, ठीक है, done. That's it my dear friends. Does that make sense? तो यहाँ पे मैंने okay one concept one question में my dear friends सबका कंप्यूटेशन आपको दिखा दिया है कि कब TDS deduct करना है, कब नहीं करना है, रेट ऑफ इंटरेस्ट कैसे कैलकुलेट करना है, लेट फी कैसे कैलकुलेट करना है, both in case of belated filing of return and belated issuing of correct TDS certificate. Everything is covered up to date. कोई भी कंफ्यूजन आपको अपने एंड पे नहीं होना चाहिए, ठीक है। Done, we are done with my dear friends TDS. Okay, अब दोस्तों तुरंत फटाफट से करते हैं TCS, right. तो TCS बहुत ही ईजी है, आ जाइए फटाफट से क्या है देख लेते हैं। पर उसके पहले दोस्तों मैंने मेरी जो GST amendment series है उसके अंदर TDS in 1 minute करके क्या है समझाया है, जिसके दो पार्ट है। पार्ट 1 दोस्तों मैं पूरा कॉन्सेप्ट समझा दिया, पार्ट 2 में नो TDS जब आएगा वो समझा दिया है। फटाफट से उसको सुन लेना और रिवाइज कर लेना, ठीक है, डन। ओके दोस्तों बात करते हैं हम लोग TCS के बारे में। My dear friends आ जाइए फटाफट से, let's wrap it up. दोस्तों TCS होगा covered under section 52 of CGST Act. और याद रखना my dear friends with respect to TCS हमेशा ई कॉमर्स ऑपरेटर है जो TCS काटेगा, वहां पे TDS काटेगा रिसिपेंट, यहाँ पे TCS काटेगा ई कॉमर्स ऑपरेटर। ओके, क्योंकि वहां पे लिखा है टैक्स डिडक्टेड एट सोर्स, तो सप्लायर का सोर्स ऑफ इनकम कहां से आता है, रिसिपेंट से, तो वो काटेगा। और यहाँ पे TCS है because tax collected at source, यानी कि याद रखना यहाँ पे सप्लायर वो कंसिडरेशन भले ही at the end of the day तो रिसिपेंट का जेब से आता है, पर उसको रेमिट कौन करता है? रिसिपेंट नहीं करता, उसको रेमिट कौन करता है? ई कॉमर्स ऑपरेटर, यानी कि फ्लिपकार्ट या फिर अमेजोन, वो काट के देते हैं दोस्तों। Are you getting it? Yes. तो फिर उस सिनेरियो में my dear friends याद रखना, अब बेटा याद रखना कि ECO काटेगा, ECO काटेगा TCS। But याद रखना वो ECO कौन होना चाहिए? Not being an agent. यानी याद रखना यहाँ पे समवन लाइक OLX को क्या है बेटा बेदखल कर दिया है, because OLX के केस में याद रखना वो एक ECO है who is an agent, right? पर Amazon, Flipkart, he is not an agent, they are not an agent. Why? Because e commerce operators government क्या डिफाइन करता है कि एक ऐसा बंदा जिसके थ्रू गुड्स और सर्विस Supply हो और जो सप्लायर के बिहाफ पे रिसिपेंट से कंसिडरेशन ले ले। Are you getting it? Yes. पर OLX में ऐसा नहीं होता भाई। OLX में क्या है, मैंने लिस्ट कर दी और दिव्या को क्या है, फॉर एग्जांपल वो फ़ोन अच्छा लग गया तो दिव्या मुझे DM कर देगी, मैंने उसके साथ नंबर शेयर कर दिया, कॉल पे बात कर ली, ओके हमारा मोबाइल का क्या एक प्राइस डिसाइड हो गया, मैंने डिलीवर कर दिया, उसने पैसा कर दिया, खत्म, बात खत्म। कोई भी यहाँ पे लॉजिस्टिकल सपोर्ट मुझे OLX से नहीं मिल रहा है और ना ही मैं पैसा क्या है ओके OLX मुझे दे रहा है, because ना ही दिव्या ने वो पैसा OLX को दिया है। Simple as that. सीधा पैसा बेटा रिसिपेंट के जेब से जाएगा सप्लायर की जेब में, राइट? तो वो लिटरली मिलाने का काम कर रहा है, एक एजेंट का ही काम कर रहा है। तो आज उसके हाथ में पैसा ही नहीं आ रहा है तो TCS कहाँ से काटेगा, राइट? पर फ्लिपकार्ट या अमेजोन के हाथ में क्या है, पैसा आता है और वो रिसिपेंट के जेब से ही आता है। तो तब जाके आपके पास अपॉर्चुनिटी है कि जब आप रेमिट कर रहे हो सप्लायर को, काट के करो। क्या बेटा, काट के करो, समझा? यस, ओके, ये केस है। अच्छा, TCS का रेट क्या है my dear friends? Very simple. TCS का रेट ऑब्वियसली है 1%, TDS का 2%, TCS का 1%, अरे TDS का 2%, TCS का 1%। और 1% किस पे काटोगे? TDS कटता था ऑन पेमेंट वैल्यू और ये कटेगा on net taxable value of supplies that you have done in that month. Okay, इशारा किस बात की तरफ है दोस्तों? तो यहाँ पे क्लियरली बोला है कि नेट टैक्सेबल वैल्यू क्या है, तो बोला है जो भी आपकी aggregate value of taxable supplies है अदर देन 95 वाली सप्लाईज, because 95 वाली सप्लाईज में याद रखना TCS नहीं कटेगा, उसमें तो बेटा 95 खुद क्या है 18% GST पे करेगा। Are you getting it? Yes. तो 95 वाली सप्लाईज को निकाल दो क्योंकि वहां पे TCS का कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं है। और जो आपने ओके फ्लिपकार्ट के थ्रू माल बेचा है, फॉर एग्जांपल 1 करोड़ का आपने माल बेचा है अप्रैल में, ओके, और आपको वापस सेल्स रिटर्न आया कितना, 20 लाख का, तो आप नेट 80 लाख पे क्या है my dear friends, TCS काट देना। Is that very clear? Yes. और इंश्योर करना कि भैया उसमें कोई भी 95 वाली सप्लाईज ना आए। Is that very clear? Yes, okay, perfect.
अच्छा, TCS जमा कब करेगा? तो आज दोस्तों TDS के बारे में तो कॉन्सेप्ट सिंपल था, वहां पे काटा और अगले महीने की 10 तारीख को पे कर दिया। यहाँ पे काटना वर्ड नहीं है, यहाँ पे वर्ड है the month in which supplies have happened, समझा? तो आज अप्रैल में जो भी सप्लाईज हुई है उसका दोस्तों मैं TCS काटूंगा अप्रैल के मंथ एंड में, because month and में ही मुझे पता चलेगा कि कितना रिटर्न आया और कितना बिका है माल, करेक्ट? और मैं बेटा अगले महीने की ही क्या है 10 तारीख को कर दूंगा जब सप्लाईज हुए थे। तो सप्लाई हुए उसके अगले महीने की 10 तारीख को मैं TCS जमा कर दूंगा। जैसे ही जमा कर दूंगा दोस्तों सप्लायर के ई कैश लेजर में वो जमा हो जाएगा। और ऑब्वियसली दोस्तों अगर क्या है सप्लाईज हुआ है अप्रैल के महीने में, मुझे TCS काट के भर देना है 10 मई को, मैं अगर 10 मई से लेट करता हूं इंटरेस्ट लग जाएगा 18%, लेट फी लगेगा रिटर्न पे, because वहां पे GSTR 7 था, यहाँ पे GSTR 8 है, बस लेट फी थोड़ी अलग है, 100 रुपया प्रतिदिन और 5000 which ever is lower है, ओके। और दूसरा यहाँ पे शॉर्ट ये करना मैटर आपको कि अपने मंथली रिटर्न के साथ साथ आपको एक एनुअल स्टेटमेंट फाइल करना है ऑन अगले साल के 31 दिसंबर को। जैसा अपना एनुअल रिटर्न होता है वैसे यहाँ पे एनुअल स्टेटमेंट होता है, राइट। और अगर कोई ई कॉमर्स ऑपरेटर को नोटिस आता है दोस्तों, ओके, डेप्यूटी कमिश्नर का कि भाई बताओ कि आपका स्टॉक कितना है, बताओ कितना वॉल्यूम ऑफ गुड्स और सर्विस आपके थ्रू सप्लाई हो रहा है, वो इंफॉर्मेशन आपको 15 वर्किंग डेज के अंदर उनको दे देनी होगी, क्योंकि अगर आपने नहीं दी तो बकायदा दोस्तों याद रखना, ओके, आपको पेनल्टी अंडर सेक्शन 122 तो लग ही जाएगा, पर साथ साथ में एक एक्स्ट्रा पेनल्टी लग जाएगा अप टू 25,000। ये दोस्तों प्लीज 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 याद रखना, अब बेटा याद रखना। Are you getting it? Yes, okay. तो ये है आपका TCS, okay perfect. TCS पे OCOQ में मैंने छोटू सा क्या है क्वेश्चन रखा है, चलो बताओ क्या होगा यहाँ पे कि आज मिस्टर अमन जो है दोस्तों वो क्या है दोस्तों बताइए, sells boAt headphones through Amazon जो है ECO, okay, that collects TCS under section 52 amounting to 100 lakhs. It also supplies notified services under section 95 through ECO amounting to 20 lakhs. Sales return of boAt headphones is 10 lakhs. What shall be the TCS liability of Amazon? बताओ। तो दोस्तों मैं क्या करूंगा यहाँ पे 100 लाख लूंगा, फिर 20 लाख को क्लियरली इग्नोर करूंगा और 10 लाख को क्या है माइनस कर दूंगा। Are you getting it? Yes. यानी 90 लाख पे दोस्तों मैं क्या कर दूंगा, वेरी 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 सिंपल, 1 टका TCS कटवा दूंगा। Is that very clear my dear friends? Yes, okay. And that happens to be my dear friends 90,000। Okay, ये मल्टीप्लाई बाय 15 क्यों किया आपने?
Okay perfect. तो I hope that is very very clear. Okay, next क्या है my dear friends? Next है एक सुपर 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 अमेंडमेंट जो TCS में आया दोस्तों, ठीक है, पक्का आ सकता है, MCQ वगैरह में चेक कर लो। देखो ऊपर दोस्तों क्या है, कोई कंफ्यूजन नहीं था, ऊपर एक ही ECO था दोस्तों, फ्लिपकार्ट, तो ECO भी वही काटेगा, सॉरी TCS भी वही काटेगा my dear friends. Does that make sense? Yes, okay perfect. But दोस्तों मैं जब बात करता हूं my dear friends यहाँ की, तो मैं सिर्फ इतना ही बोलूंगा क्या कि भैया सुन, बात ONDC की जब करते हैं तो ONDC क्या है पहले वो समझ ले। ओके, तो आज मैं बता देता हूं, पहले सबसे पहले मैं बता देता हूं अमेजॉन ने क्या गुल खिलाया। अमेजॉन ने ओके मल्टीपल सेलर्स को एक प्लेटफॉर्म पे खड़ा कर दिया जहां पे उसको ओके एक्सेस करेंगे क्या मल्टीपल बायर्स, और मल्टीपल बायर्स को मल्टीपल सेलर्स एक ही चीज़ बेच सकते हैं, राइट। तो जीन्स है तो जीन्स के 10 जन, मोबाइल है तो मोबाइल के 10 जन, what ever, right, perfect. तो एक मार्केट प्लेस क्रिएट हो गया यहाँ पे, एक सब्जी मंडी टाइप। बट दोस्तों मार्केट प्लेस का भी मार्केट प्लेस, यानी एग्रीगेटरों का एग्रीगेटर, शहनशाहों का शहनशाह, बादशाहों का बादशाह, यानी कि आज ONDC कौन है? तो ONDC ऐसा बंदा है कि आज दोस्तों ओके उस पे सेलर्स लिस्टेड नहीं है, उस पे मार्केट प्लेसेस लिस्टेड है, यानी कि अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, स्नैपडील, ये सब यहाँ पे है। तो आज मैं अगर यहाँ पे जाता हूँ तो मुझे लिटरली ऐसा है कि ये रोड का माइक है दोस्तों, तो मैं देख सकता हूँ अमेजोन में कितने में मिल रहा है, फ्लिपकार्ट में कितने में मिल रहा है और स्नैपडील में कितने में मिल रहा है, और जो सस्ते में बेच रहा है मैं उसका खरीद लूँगा। Are you getting it? Yes. और ONDC मेरे घर पे डिलीवर करने आएगा वो चीज़, ओके, और कोई नहीं करने आएगा, ONDC खरीदने आएगा, डिलीवर करने आएगा, राइट। तो इसमें होता क्या है, होता है क्या कि जैसे मैंने एग्जाम्पल दिया है क्या तृप्ति डिमरी जी है दोस्तों एनिमल की, राइट, करंट फेवरेट है लोगों की। तो तृप्ति डिमरी जी दोस्तों बायर है और सेलर कौन है अपने रणबीर कपूर, ओके यस। तो आज दोस्तों वो अपना ऑर्डर प्लेस करेंगी ONDC पे, ONDC वो ऑर्डर को डायरेक्ट करेंगे अमेजॉन को, और अमेजॉन वो ऑर्डर डायरेक्ट करेंगे फाइनली सप्लायर को जो बेचने वाला है, राइट, यस। तो आज दोस्तों होगा क्या, वेरी सिंपल, इस सिनेरियो में कंफ्यूजन ये था कि यहाँ पे दो ECOs है, तो माँ कसम फिर यहाँ पे TCS काटेगा कौन?
अरे TCS कौन काटेगा भाई? तो गवर्नमेंट ने बोल दिया वही व्यक्ति जो लास्ट में क्या है सप्लायर को पेमेंट कर रहा है। तो कौन कर रहा है? तो बोला seller side ECO, supplier side ECO, यानी कि अमेजॉन। तो अमेजॉन ही TCS काटेगा, समझा? और काट के दे देगा रणबीर को, और रणबीर के ई कैश लेजर में वो पैसा जमा हो जाएगा। Got it? Yes. और यहाँ पे सिनेरियो क्या है? और ओके, तो आज दोस्तों ये और सेल्फी स्टिक खरीदता है ONDC के थ्रू फ्रॉम अमेजॉन, और वो सेल्फी स्टिक्स भी क्या है, अमेजॉन बेसिक्स का है my dear friends. तो इस सिनेरियो में do you realise what is happening? What is happening is कि उसने तो क्या है ऑर्डर दे दिया ONDC को, ONDC ने उसे डायरेक्ट कर दिया है अमेजॉन को। अभी अमेजॉन खुद ही खुद का प्रोडक्ट बेच रहा है, अमेजॉन खुद ही खुद का प्रोडक्ट बेच रहा है। Are you getting it? Yes. यानी यहाँ पे सप्लायर साइड ECO भी वही और सप्लायर भी वही है। तो who is the last person जिसने सप्लायर को पैसा दिया है? तो बोला बायर साइड ECO। तो आप उसको बोलो कि भैया तू TCS क्या है डिडक्ट कर दे और मुझे काट के पैसा दे दे। Are you getting it? Yes. Okay, तो बस वही था, और इसीलिए यहाँ पे ONDC काटेगा। तो यहाँ पे दोस्तों क्या है, सप्लायर साइड ECO TCS काटेगा और यहाँ पे बायर साइड ECO काटेगा। ठीक है, सिचुएशन क्या है यहाँ पे सप्लायर, सॉरी यहाँ पे सप्लायर और सप्लायर साइड ECO दोनों अलग अलग है, और यहाँ पे दोस्तों okay supplier and supplier side ECO दोनों सेम है, समझा? तो पहले में दोनों अलग अलग, दूसरे में दोनों same to same. Is that very clear guys? Yes. तो क्वेश्चन यही पूछा जा सकता है कि TCS कौन काटेगा। ओके यस, अपने OCOQ book में मैंने क्वेश्चन बनाया, देखिए क्या है कि मिस बबीता फ्रॉम मुंबई, बबीता बेटा पपीता नहीं है वो, हाँ okay, brought TV through ONDC app from Amazon and Amazon directed the order to Jethalal Pune for the same. The supply was amounting to 1 lakh rupees. Who will deduct TCS under section 52 and what will be the amount of the same? कौन डिडक्ट करेगा बेटा? बबीता, जेठालाल, ONDC, Amazon. कौन करे से बेटा, कौन करे से? Amazon, absolutely correct, that is supplier side ECO। Okay अच्छा, और यहाँ पे बताओ मिस श्रद्धा इंदौर की है दोस्तों, bought mobile stand from Amazon Basics through ONDC app from Amazon Mumbai where the supply amounting was 10,000। तो बेटा कौन करेगा यहाँ पे?
Correct, ONDC app. क्यों my dear friends? क्योंकि यहाँ पे supplier and supplier side ECO दोनों है, same to same, one and the same. Is that very clear my dear friends? Yes sir. तो यही बात करनी थी तो मैंने कर दी है दोस्तों, वो भी कॉन्सेप्ट के साथ। And that is where my dear friends we conclude TCS chapter. Are you getting it? Yes sir. Okay, perfect. अभी लास्ट जो नए चैप्टर हो में रह जाता है my dear friends वो है क्या? Okay, accounts and records. Okay okay friends, okay okay okay, आ जाइए। चलिए फाइनली दोस्तों बात करते हैं अकाउंट्स एंड रिकॉर्ड्स की। इसमें एक दो एलिमेंट्स मुझे लग रहा है डेफिनेटली इस पे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, but not the entire chapter. Okay, so first is who is required to maintain the books of accounts? तो obviously the registered person. Okay, कहाँ? तो obviously in his principal place of business and additional place of business, right? Yes. तो प्रिंसिपल प्लेस ऑफ बिजनेस में प्रिंसिपल प्लेस ऑफ बिजनेस के records, additional place of business में उनके जो ट्रांजैक्शन है उसके रिकॉर्ड्स। ठीक है। अभी दोस्तों यहाँ पे बात की गई है किसकी? A true and correct account of following is to be maintained. Okay, तो आज दोस्तों अगर हम लोग बात करें तो सिंपल सी बात है, प्रोडक्शन और manufacture of goods, inward and outward supply, stock of goods, ITC availed, output tax payable, records prescribed by rules. Perfect, yes. दूसरा दोस्तों है, बात कर रहे हैं अगर suppliers of goods and services chargeable to tax, and दूसरा ओके बात कर रहे हैं हम लोग recipient of goods and services. तो आज याद रखना reverse charge supplies along with relevant records, तो उस केस में गुड्स सर्विसेज इंपोर्टेड और exported, names and addresses of separate accounts including advances and the addresses of the premises where the goods are stored. ठीक है, ये सब चीज़ें ज़रूरी है भाई। ओके, अच्छा, records which are to be required only by a supplier other than a supplier opting for composition scheme, तो फिर account of stock of goods या तो जो रिसीव हुए हैं, ओके, जो ओपनिंग बैलेंस है, जो रिसीट है, जो स्टोलन है, डिस्ट्रॉयड है, फ्री सैम्पल्स है, स्टॉक बैलेंस है, वो सब आ जाएगा। And second is my dear friends account of details of tax payable collected and paid, ITC claimed, debit note, credit note, delivery challan. ठीक है, अभी दोस्तों फ्रैंकली स्पीकिंग मेरे को इसका क्या है, मैं आपको एक अच्छा तरीका बता देता हूँ कि कैसे इसको याद रखा जा सकता है। तो जैसे एजेंट है, तो एजेंट के केस में my dear friends अगर आप चेक करेंगे तो दो तीन चीज़ें करनी है। ओके, तो ऑब्वियसली जो गुड्स क्या है आपने प्रिंसिपल से रिसीव किए और जो सप्लाई कर रहे हैं वो याद रखना है। प्रिंसिपल से आपने ऑथराइजेशन लिया है कि नहीं, वो डॉक्यूमेंट आपको क्या है दिखाना है, ठीक है। एंड ऑब्वियसली क्या है दोस्तों, okay, details of accounts furnish to every principal. Okay, simple. तो ऑथराइजेशन है, गुड्स का आवन जावन है, डिटेल्स ऑफ अकाउंट्स, एंड दूसरा yes also last one is tax paid on receipt and supply of goods, right. तो जो इनपुट टैक्स आपने पे किया उसका आईटीसी, और जो आउटपुट टैक्स यहाँ पे आपने क्या है चार्ज करोगे अगर कोई डीम सप्लाई हुआ तो, ठीक है, परफेक्ट है दोस्तों। नेक्स्ट क्या है, मैन्युफैक्चरर। तो मैन्युफैक्चरर के केस में ऑब्वियसली दोस्तों आप रॉ मटेरियल लोगे, सर्विसेज लोगे, ओके, तो वो डेफिनेटली क्या है आपको उसका रिकॉर्ड रखना पड़ेगा। दूसरा एफजी आपने जो बना के क्या है बेचने वाले हो उसका आपको रिकॉर्ड रखना पड़ेगा, basically the goods that you have manufactured. अच्छा, कोई अगर वेस्ट उस प्रोसेस में आया है इंक्लूडिंग बाय प्रोडक्ट्स तो उसका भी रिकॉर्ड रखना पड़ेगा, राइट। तो रॉ मटेरियल दोस्तों used in the manufacture, goods so manufactured including okay waste and by products का रिकॉर्ड, एंड दोस्तों ऑब्वियसली क्या है production account showing quantitative details. अच्छा, next my dear friends service provider की बात करें दोस्तों, तो सर्विस प्रोवाइडर भी जो गुड्स और सर्विस यूज कर रहे हैं इन प्रोवाइडिंग सर्विसेज उसका रिकॉर्ड, सर्विस जो आप सप्लाई कर रहे हो उसका रिकॉर्ड, राइट, ये सब रिकॉर्ड आप रखेंगे with respect to service provider, ठीक है। Next is my dear friends transporter. तो ट्रांसपोर्टर की बात करें my dear friends, तो बात ये हो रही है ट्रांसपोर्टर की कि भैया आज records to be maintained by owner और ऑपरेटर ऑफ गोडाउन और वेयरहाउस वाला। तो इस केस में ट्रांसपोर्टर कौन से रिकॉर्ड्स मेंटेन करेगा कि भैया goods that are transported और delivered, goods which are stored with him in transit, right, GST number of what registered consignor and consignee for each of his branches, ठीक है, ये हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट my dear friends क्या है, वेरी सिंपल, ओनर और ऑपरेटर ऑफ गोडाउन और वेयरहाउस वो क्या रखेगा, the period for which the goods remain in his godown, right. And दोस्तों ऑब्वियसली क्या है, movement of goods with respect to receipt and disposal, कि कौन से आ रहे हैं, कौन से जा रहे हैं, कौन से स्टोर हो रहे हैं, वो सब रिकॉर्ड्स वो रखेगा, ठीक है, परफेक्ट। अब लास्ट दोस्तों जो बात कर रहे हैं हम लोग, ये बात कर रहे हैं कि how the accounts and records will be maintained. Okay, तो आज दोस्तों सिंपल सी बात है, रिकॉर्ड्स इन इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म की बात करें तो दोस्तों it should be authenticated by digital signature, It should be produced on demand, okay, in either hard copy or readable PDF format. Okay, there should be proper electronic backup of records to be maintained and preserved, and there should be details of file and their passwords should be given when it is necessary that it should be accessed. याद रखना कभी भी क्या कोई भी एंट्री क्या ओवरराइट मत करना, ठीक है, इनकरेक्ट एंट्रीज डालना मत other than those of clerical nature, right. Books of accounts to be maintained, okay, manually by serial number. And last is, in case electronic records being maintained, a log of every entry that is edited or deleted shall also be maintained, right? Perfect. And on demand कभी भी क्या है बुक्स दे देना है अगर क्या है प्रॉपर ऑफिसर की सही अथॉरिटी ने पूछा तो। अच्छा, failure to maintain accounts can lead to what? तो proper officer shall determine tax payable on such unaccounted goods and services as if the same has been supplied. तो आज उनको अगर कोई गुड्स मिल गया जिसका आपने Accounting नहीं किया तो ऐसे ही माना जाएगा कि ये गुड्स सप्लाई हो चुका है और आपने उसके रिलेशन में गुनाह कर दिया है और उसके रिलेशन में आपको GST पे करना पड़ेगा। और वो भी डिमांड नोटिस निकालेगा 73 74 के तहत, जो डिमांड एंड रिकवरी के सेक्शन से, जो आपको रुला देगा मागासम, पेनल्टी 100% है बेटा, याद रखना है आपको। ओके, ये याद नहीं रखना, बस ऐसी इन्फॉर्मेशन बता रहा हूँ। तो 73 74 offences demand and recovery में आता है और वो फाइनल सी है, ठीक है। मुझे लगता है अगर कोई क्वेश्चन आपको ये लेवल पे पूछा जाएगा तो ये है कि आपको कितने टाइम तक क्या बुक्स ऑफ अकाउंट्स मेंटेन करना। तो ओके, यहाँ पे ओके इनकम टैक्स का आपको पता दोस्तों, पर GST का मैं बता देता हूँ 72 months from the due date of furnishing annual return pertaining to such records. यानी कि अगर आपने सप्लाईज की है इन the financial year 23-24, तो वहां से बेटा ड्यू डेट पकड़ो। तो ड्यू डेट क्या एनुअल रिटर्न की 31 दिसंबर 2024। ओके, वहां से आपको पकड़ना है 72 मंथ्स यानी 6 साल। ओके, तो 31 दिसंबर क्या आ जाएगा 2030, ये दिन तक आपको मेंटेन करना है वहां का सब, समझा। इसके बाद दोस्तों आपको कुछ मेंटेन नहीं करना, जला के राख कर दो, तीली जला दो, डिलीट कर दो, तेल लगाने का, ठीक है, ये केस है। बट दोस्तों गवर्नमेंट ने बोला है क्या, अगर आपका केस जाता है अपील में, रिवीजन में, या any proceedings under appellate authority या रिविजनल अथॉरिटी या ट्रिब्यूनल या कोर्ट या कोई इन्वेस्टिगेशन चल रहा है, तो उसको ज़्यादा टाइम लग सकता है। और ज़्यादा टाइम का मतलब है कि 6 महीना भी क्या है कम पड़ जाए, राइट। तो उसमें वो 72 मंथ्स वाला तो डेट लेना ही, यानी कि क्या फॉर एग्जांपल कोई केस आपका था FY 23-24 का, ठीक है, वो चल रहा है, उस पर इन्वेस्टिगेशन हो रही है, उस पर तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख आ रही है, ठीक है, करेक्ट। तो आज आपके बुक्स ऑफ अकाउंट्स आपको रखने चाहिए कब तक? तो बोला 31 दिसंबर 2030 तक। अब जजमेंट आ रहा है दोस्तों कभी <clears throat> 1/1/2031 में कि भैया बुक्स ऑफ अकाउंट जिसको दिखाओ और तब जाके लायबिलिटी डिटरमाइन करो, ऐसा सब। अब आप बोलोगे भाई बुक्स ऑफ अकाउंट्स मैंने तो कल ही जला दिए माँ कसम, अरे मैंने तो कल ही जला दिए भाई, क्योंकि मेरे को इतना ही मेंटेन करना था। तो डिपार्टमेंट ने बोला अरे ऐसे कैसे आपने जला दिया, आपका तो अभी केस ट्रायल में चल रहा है यार, अभी तो कोर्ट को न्याय देना जजमेंट देना बाकी है, आपने जला दिए। तो ऐसा असेसी ना करे। इसीलिए गवर्नमेंट ने क्या बोला, ओके <clears throat> कि आपका ऑर्डर ये दिन आया था तो यहाँ से एक साल पकड़ लो, यानी कि 1/1/2032, <clears throat> तो ये दिन या फिर ये दिन, whichever is earlier. Is that very clear? Sorry, whichever is later, my bad, whichever is later, right? तो ऑब्वियसली ये दिन तक आपको फिर मेंटेन करना पड़ेगा अगर आपका जो पीरियड है वो कोई इन्वेस्टिगेशन या कोई ट्रायल में है इन कोर्ट ट्रिब्यूनल, ओके, तो उस केस में गवर्नमेंट ने एक साल से थोड़ा टाइम बढ़ा लिया है, समझा। तो असेसी को क्या है अभी मेंटेन कब तक करना पड़ेगा, 1/1/2032 तक, उसके पहले वो जला नहीं सकता, समझा, अगर उसका केस चल रहा है तो, ठीक है। तो ये दोनों प्लीज़ याद रखना, 72 मंथ्स वाला डेडलाइन, और अगर आपका केस चल रहा है अभी भी तो फिर 72 मंथ्स या फिर क्या है एक साल from the date of disposal of such order, whichever is later है, अर्लियर नहीं है भाई, अर्लियर करके क्या है उखाड़ लोगे आप, लेटर है, समझा, यस। तो इस तरह से दोस्तों हमारे सभी नए चैप्टर्स फुल बेटा कन्विक्शन के साथ विथ Q&A, जहाँ पे माँ कसम बेटा गारंटी है, बेटा गारंटी है, मजाल है कोई कि तुझे कोई प्रोविजन ना आए, ठीक है, वो हम लोगों ने लेस देन 3 आवर्स में खत्म कर दी है बेटा। और आप डरते हो कि आपको GST नहीं आएगा, बेटा मेरे रहते हुए बेटा तेरे को 40 नहीं बेटा 45 के नीचे कोई मार्क्स आए तो मजाल है मैं नाम चेंज कर दूंगा तेरा, बस मेरा तो नाम अच्छा है बेटा। Are you getting it? Yes, okay. तो फुल कॉन्फिडेंस के साथ एकदम जोश जुनून के साथ जाएंगे, एक एक चैप्टर इंपॉर्टेंट वैसे जो है वो सब Q&A के साथ रिवाइज करेंगे। आप टेंशन मत लो IDT का, मैं हूं ना, मैं हो जाए। एग्जेम्पशन लाना है साला, we are aiming nothing less than 60, because 45 तो बेटा IDT में मिनिमम मैं लेकर आ जाऊंगा, दूसरा 15 मार्क DT में यहाँ वहाँ मैनेज कर, ठीक है, हो जाएगा, यस ओके। तो तुरंत अपने क्या है दोस्तों ग्रुप्स में जाओ, व्हाट्सएप ग्रुप्स में मेरी नोट्स है, ओके, और मेरे लेक्चर्स को भेजो, इतना तो करना बनता है बेटा, ओके, क्योंकि मैं अगर इतना दिलो जान से क्या है दोस्तों सोशल सर्विस कर रहा हूँ, अगर यूट्यूब पे लेक्चर डाल रहा हूँ, इतना अच्छा कंटेंट डाल रहा हूँ, तो आपको अपना पार्ट भी करना पड़ेगा दोस्तों। यस, ठोको लाइक, ओके, और कमेंट करो, सब्सक्राइब करो दोस्तों, और सर को आगे बढ़ाते रहो, क्योंकि आप ही क्या है मेरे एक दोस्तों ब्रांड एम्बेसडर्स हो जो मेरी क्या है इनिशिएटिव को आगे लेकर जाएंगे। एंड अगर आपको अच्छा लगा लेक्चर तो उसमें कमेंट्स पे लिखो, because these are the things that just encourages me to keep doing good and good work for you guys, right. तो that's it my dear friends, I hope आपका कॉन्फिडेंस बूस्ट हुआ हो, क्योंकि ये नए चैप्टर्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसमें से बहुत सारा वेटेज है। Minimum what I am expecting is 15 to 20 marks, और वो आ सकता है दोस्तों, MCQ में आ सकता है, सब्जेक्टिव में आ सकता है, तो इसको अच्छे से करना and all the very best. Okay, और मेरे हिसाब से थोड़ा अगर आप क्या है, okay let's say place of supply है TDS में, मैंने मेजर सम्स कवर कर दिए, बट अगर मॉड्यूल में आप जाके कर सकते हो तो थोड़ा प्रैक्टिस आपका बढ़ जाएगा, that's it. पर टाइम नहीं है तो मेरे OCOQ book से कर लो, तथास्तु, ठीक है, that's it, okay, absolutely.